द्वितिय सत्र के आधर्णिय वक्ताओं का स्वागत है राश्रिय चात्र संसत 2020 का दूसरा सत्र जिसमें हम विचार मन्थन करने जा रहे हैं इस विशे पर नए भारत का नया तेवर नैशनलिजम टू एकोनॉमिक स्लोडाउं ये नया भारत है इस नय भारत में एक सरकार है एक विपक्ष है और एक जनता है नए भारत की सरकार कहती है कि भारत बदल चुका है या भारत बदल रहा है और सरकार के हिसाब से इस बदलते भारत का मुख्य मुद्दा है राश्रबाद हालंकि आश्यर में डालने वाली बात ये है कि नए भारत में सरकार विरोधी होने का मतलब राश्र विरोधी होना क्यूं होता है ये सरकार नहीं समझा पाती इस देश में एक विपक्ष है जो संसद की लडाई को सडकों तक ले जाता है जो सरकार के हर कदम को राश्र विरोधी बताता है और सरकार और विपक्ष के इन परस्पर विरोधी रुख के बीच एक जनता है जो इन दोनों ही से कहती है कि तुम्हारी फाईलों में गाउं का मौसम गुलाबी है मगर ये आंकड़े जूटे हैं ये दावा किताबी है तुम्हारी मेज चान्दी की तुम्हारे जाम सोने के यहां जुम्मन के घर में आज भी फूटी रकाबी है और ये जनता इस से सवाल भी पूछती है कि जो उलजकर रह गई है फाईलों के जाल में गाउं तक वो रोश्नी पहुँचेगी कितने साल में और जब उन सवालों का उत्तर नहीं मिलता तो फिर ये जनता अपने नेताओं से हाथ जोड़के प्रार्थना भी करती है कि छेडिये मिलजुल के एक जंग गरीबी के खिलाफ दोस्त मेरे मजहभी नगमात को मत छेडिये मगर अब तक इन्होंने सुना नहीं तो देखते हैं राश्रिय चातर संसत 2020 के मंच पर ये आवाज जब गूंजेगी तो कहां तक पहुँचेगी अब मैं आदर्णी अतितियों को आमंतरित कर रही हूँ सबसे पहले आज के इस सत्र के मॉडरेटर भारत के जाने माने टेलिविजन एंकर पत्रकार और लेखक अशोक श्रीवास्ताव जी जो दो टूक बात कहने के लिए मशूर हैं उनसे निवेदन है के मंच पर पधारें उनके पर शाथ मैं आमंतरित करना चाहती हूँ सुप्रसिद लेखक टीवी पैनलिस्ट, टेड एक्स स्पीकर श्री शांतनू गुपता जी को मंच पर आमंतरित हैं योगिता भयाना जो की एक सामाजिक कारे करता है और महिला अधिकारों और महिला सशक्तिकरण के लिए कारेरत है और श्री क्लाइड क्लैस्ट्रो जो की नैशनलिस्ट कॉंग्रेस पार्टी के स्पोक्सपर्सन है अब हम अतितियों का स्वागत करना चाहेंगे मैं आमत्रित करती हूँ डॉक्टर विभाबुसारी को कीवे स्वागत करें अशोक श्रिवास्तव जी का पत्रकारिता में तीन दशक का अनुभव रखने वाले और जिन्होंने 2014 और 2019 दोनों ही के चुनावों में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का सबसे चर्चित इंटर्व्यू किया कि लंबे समय तक पॉलिटिकल फील्ड रिपोर्टिंग की श्रियाशोक श्रिवास्तव उनका स्वागत डॉक्टर विभाबुसारी करेंगी देश कैसे पहले पत्रकार जिन्होंने स्विट्जर लेंड जाकर सबसे पहले बलूचिस्तान के नेता बरहमदाग बुक्ती का इंटर्व्यू किया तीन प्रधान मंत्रियों के विदेश दौरों की रिपोर्टिंग कर चुके हैं मीडिया एजुकेशन से भी जुड़े हैं श्री शांतनु गुपता जी का स्वागत करने के लिए डॉक्टर विजय बढवाईकर को आमंतरित कर रही हूँ श्री शांतनु गुपता जी सेंटर फॉर सिविल सोसाइटी के साथ पॉलिसी रिसर्च और एड्वोकेसी फॉर एजुकेशन डुमेन में कारे कर चुके हैं यूनिसेफ के साथ वे काम कर चुके हैं वो बाबा रामदेओ के सलाहकार भी हैं और आपने पुस्तकों का लेखन भी किया है अंतर राश्री अस्तर पर अनेक सेमिनास और कॉन्फरेंसेज में आप हिस्सा ले चुके हैं श्री शांतनु गुपता डॉक्टर गीता भट का स्वागत करने के लिए डॉक्टर मीना राजे शामंतरित है दिली उनिवरस्टी की प्रोफेसर अकेडिमिक काउंसिल ऑफ युनिवरस्टी ऑफ डेली की इलेक्टेड मेंबर दो दश्यकों का उनका टीचिंग एक्सपीरियंस है और उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स बेस्ट ऑन एनलोग अन डिजिटल एलेक्रोनिक्स MATLAB Essential for Problem Solving ऐसी फुस्तकों का लिखन किया है आपको अनेक पुरसकारों से सम्मानित किया जा चुका है डॉक्टर गीता भट योगिता भयाना जी का सम्मान और स्वागत करने के लिए डॉक्टर अनपूर्णा महता आमंतरित है योगिता जी quit a successful career to pursue her passion in social development and justice उन्होंने महिला सशक्ती करन के लिए जो काम किया है उस काम की मिसाल नहीं मिलती और खास तोर पे महिलाओं के विरुद्ध जो sexual अपराद बढ़ रहे हैं उसे रोकने की दिशा में प्रभावी कानून बनाने के लिए जिस जनांदोलन को उन्होंने छेड़ा है उसके लिए वो निश्यत रूप से साधुवाद की पातर है योगिता भयाना इसके बाद मैं डॉक्टर लक्षमी महानतारे को आमंतरत कर रही हूँ वो मिस्टर क्लाइड क्लास्टरो जी का स्वागत करे जो की राश्रवादी कॉंग्रेस पार्टी महाराश्र के प्रवक्ता है वैसे आप एक लेखक और एक इंटिरियर डिजाइर भी है प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रोनिक मीडिया दोनों ही से जुड़े हुए है और आपका मानना है कि लेखन या संदेश वो होने चाहिए जो लोगों की जिन्दगी को बदल सके उन्हें सफल बना सके श्री क्लाइड प्लास्टरो तो अब नए भारत के नए तेवरों पर ये मंच विचार मंथन करेगा उसके बाद हमारे दो स्टूडेंट स्पीकर्स अपने विचार रखेंगे उसके बाद आपसे भी कुछ प्रश्न आमंतरित किये जाएंगे तो देखते हैं कि नए भारत के नए तेवर में राश्रवाद कहां पर है और आर्थिक परिस्थिती में आती हुई गिरावट कहां पर है इन दोनों के बीच समन्वे कहां पर है सवाल तो बहुत सारे हैं मगर उत्तर कहां पर है अब मैं अशोक श्रिवास्तो जी को मद्सौपती हूँ बहुत बहुत शुक्रिया मैम और सवागार में जितने युवा हैं आप सबको मेरा प्रणाम नमस्कार आपके बीच आकर बहुत अच्छा लग रहा हम सभी लोगों को हम सभी जो पैनलिस्ट हैं हमको आप सबके बीच आकर बहुत अच्छा लग रहा हम उमीद करेंगे कि एक अच्छा सेशन जो है एक अच्छी परिचर्चा यहां पर हो मैं जानता हूँ टेलिविजन चानलों पर जब आप परिचर्चा देखते हैं जब डिवेट देखते हैं तो उसमें लड़ाई जगड़ा बहुत होता है नींद के आमाहौल थोड़ा जादा होता है लेकिन यह नया भारत है यहां सोने का नहीं क्योंकि यह जो सोएगा वो खोएगा यह नया भारत है ये दुश्मन को उसके घर में घुसके मारता है ये याद रखिए दुश्मन को उसके घर में घुसके मारता है ये वो नया भारत है और उस नए भारत के साथ आप सब लोग जुड़ रहे हैं आप उस नए भारत का हिस्सा हैं और आज हम उस नए भारत के नए तेवरों की बात करेंगे वह त 수त तरफ के करेंगे वह तेवर पूरारे सब्सक्र कर रहा है अगर न्या भारत है यह तो Lucite स्चात रहें उनकी क्या भूमिका है वो जो मांग कर रहे हैं उनकी मांग को क्या नया भारत सुन रहा है और दूसरी तरह ये भी साल कि क्या जो आर्थिक इस्तिति mieć अगर ये नया भारत बेरोजगार होगा तो भीर इसके पareं करें भारत को न१र भी चाहिए लेकिन साथ पांस से छे मिनिट में अपना ओपनिंग रिमार्क रखें इस विशेक है उसके बाद हम इस परिचर्चा को जो है उपन कर देंगे और साथ-साथ बाद में जैसा कि मैं आमने बताया आपके सवाल भी हम जरूर लेंगे तो मैं इस परिचर्चा की शुरुआत सबसे पहले मैं घीने और गीताजी से करता हूं घीनां का सम्मान करते हुए इस मंज़ पर दो मैलाइं तो गीता जी के साथ मैं शुरूआत करता हूं घीता जी क्योंकि आप खुद भी गजए दिली इनियुश्टी से जुड़ी दैए तो हम नए भारत की बात कर रहे हैं तो सवाल यह? एकृस नया भारत है, इसमें कोई दौर यह हम किस तरह का निया भारत बनाना चाहते हैं दन्यवाद अश्यूट जी है सबसे पहले तो इस चात्र संसत में यहां आकर आप सब के बीच इतना उर्जावान में महसूस कर रही हूं यह जो 21 शतावदी का भारत है यह भारत आपका है और हम सब यहां जो बैटे हैं हम वो सूत्रधार हैं जो कहीं न कहीं आपको कई छूटी ही कडियों के साथ जोडने के लिए बैटे हुए हैं और जैसा कि अशोग जी ने अभी प्रश्न पूछा इसका यहां तक आने से पहले दो मिनट एक कहीं न कहीं थोड़ा अतीद में जाने की भी आवश्कता है और वो इसलिए जाने की आवश्कता है क्योंकि आज को जो विशह है वो शुरू हो रहा है राष्ट्रवात से और समाप्त हो रहा है एकॉनमी के ऊपर यह जो एक इतना बड़ा फासला है इसके हम अपने आप में we are a cultural civilization हम आधी अनंत से जाज जब कोई बाकी जितनी पुरानी संस्कृतिया थी जो आज समाप्त हो चुकी है वहां आज भी हम जीवन्त खड़े हैं और हम जो जीवन्त खड़े हैं उसका कहीं न कहीं एक योगदान इस बात का है कि जो हमारे पूरवश थ परचनाय छोड़ दी थी जो उन्होंने एक इतनी अम्रित से भरी अपनी जो विज़्डम है जो हम लोगों के लिए छोड़ दी वो कहीं न कहीं रस रस के चाहे धीरे दी रही सहीं कहीं न कहीं आज भी हमारे उपर गिल रही है क्योंकि यहां लिखा गया राष्ट्रवाद एक छोटा सा अपना पॉइंट ऑफी अशोग जी देना चाहूंगी कि इसको राष्ट्रवाद जो यह शब्द है यह जो है यॉरोपियन कल्चर से आया है क्योंकि वहां जो है नाशनलिजम जो है एक बिलकुल अलग पस्पेक् जिस तरह से हिटलर और मुसोलनी ने जिस तरह के वहां अपने अपने देशों में जो भी उन्होंने किया उसको लेकर एक जो प्रस्पेक्टिव है वो बहुत अलग तरीके का है लेकिन इसी प्रस्पेक्टिव को भारत में भी जब भारत स्वतंद्र हो गया उसके बाद इस इस चीज के बात करते हैं, वो cultural nationalism है, हमारे यहां जो बात अथरवेद में कही गई है, वो यह कही गई है कि यह जो प्रिथ्री है, यह माता है और हम सब इसी के शिशु है, तो एक तरव एक जो बड़ा accommodative है, receptive, जो हमारा culture रहा है, उसका एक और छोटा सा उधारन देना चाहू और यह समय है धुद्यविश्युद का, Second World War के टाइम, Second World War के समय, जब हिटलर का आतंक फैला हुआ था, उस समय पोलंड की करीब 500 महिलाएं और बच्चे, वहां से भाग के, समुद्र के किनारे, जो है, जहाज लेके, भटक-भटक के कई देशों में गए, क्योंकि वो चाह अपने यहां आश्रे दे सके, चाहे वो खाडी के देश रहे हो, चाहे वो इंग्लेंड रहा हो, चाहे कोई भी और देश रहा हो, जहां जहां वो गए, सब ने मना कर दिया, वो भारत आए, जब भारत पहुंचे तो यहां उस समय बिटिशों का, बिटिशर्स का अधिपत् उनके पास जब यह खबर पहुंची, कि ऐसे जो बच्चे, उसमें जादा तर बच्चे और महिनाएं हैं, जो भूके हैं, जिनकी बहुत बुरी हालते हैं, आदे से जादा बहुत बीमार हैं, और वो शरण मांगने आए हैं, लेकिन वहां की सरकार ने इस से मना कर दिया, ज उनके लिए भी कोई आसान समय नहीं था, उस समय काफी यहां पे भुकमरी थी और अकाल पड़ा हुआ था, लेकिन ऐसे समय में भी उन्होंने उनको आश्रे दिया, और सिर्फ आश्रे ही नहीं दिया, उन्होंने उनके खानपान के लिए गोवा से खास करके वहां से जो है पकाने वाले बनाएं, उनके लिए वहां एक इसाई पूजा के लिए उन्होंने पादरी का नियुक्त किया, उनके बच्चों को पढ़ाने के लिए हर तरह की उनको व्यवस्ता कराई, और जब ये बात पोलन में पता चली तो कई ऐसे लोग यहां आए, और जामनगर में सा आताट वर्षों तक रहे जब तक युद्ध समाप्त नहीं हो गया, और जब युद्ध समाप्त हुआ, तो वो सब अपने यहां वापस चले गए, अगर आप कभी आपको पोलन की राजधानी वर्षा जाने का अगर आपको मौका मिलें, तो वहां जाईएगा, वहां एक मह पारों पर आपको यहां के देविती, देवी देवताओं और सिख गुरुओं के मोटिफ्स मनेवे मिलेंगे, क्या ऐसा आप भारत के किसी स्कूल में देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, तो आप यह देखिए कि हमारी जो संस्कृति है, we belong to such a rich cultural heritage, which has always invited people, दुनिया के जो आने वाले व्यापारियों को पुझा पार्ट के लिए वहां जमीन देखिए, तो जब हम एक अपनी राश्ट्रियता की बात करते हैं, तो यह हमारी संस्कृतिक राश्ट्रियता है, और उसी को अब यह जो उधारन है, कितना बड़ा उधारन है, क्या कभी किसी ने किसी पा आवित होते हैं, कितना इंस्पायर होते हैं, कि हमारे पूरवजों ने किस तरह का था, तो विशे इसको थोड़ा साम और सिंप्लिफाइ पर अगले वक्ता है, और अगर क्यों मैं पाठेक्रम पे इसले आई हूँ, क्योंकि आज जो विश्वविद्यालियों में हो रहा है, आज विश्वविद्यालियों में, कुछ विश्वविद्यालियों में, जो कुछ घटनाएं अभी आजकल में हुई हैं, उनको लोग नाम दे रहे हैं कि जो students, activism नहीं करेंगे, तो क्या करेंगे, क्यो नहीं करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, student activism is an integral part of any campus, any university, it should be welcome, उ उस एक्टिविजम का ये मतलब है कि आप अपने ही विश्व विद्याले की जो प्रॉपर्टी है उसको आप डैमेज करें, आप जाके वहां तोडफोर करें, वह आप ही की जमीन है, आप ही ने उसनी क्लास्रूम में जाके पढ़ना है, वहां की इंटरनेट की सुविधाय वह उसका भाग जरूर हो सकता है, लेकिन वह उसका फोकल पॉइंट नहीं हो सकता, उसका सेंटरल पॉइंट नहीं हो सकता, और तीसरी बात कि जब विश्व विद्यालेओं में अगर राजनेतां और राजनितिक दलों की दखलंद आज शुरू हो जाएगी, तो जो कैंपस कल्चर है, वह एक पॉलिटिकल अखाड़ा बन जाएगा, तो कहीं न कहीं वह जो एक लाइम ड्रॉ करने की जो आवशकता है, वह बहुत जरूरी है, ठीक है, बहुत बश्चुक्रिया प्रफेसरी गीता, आपने कहा एक लाइम ड्रॉ करने की आवशकता है, इसमें कोई दो विद्याले की जो रेफरेंस बुक्स हैं, दिल्ली विश्य विद्याले की रेफरेंस बुक्स, उसमें उन किताबों में 2015 से पहले तक एक पाठे करम ऐसा था, एक पाठ ऐसा था, एक लेक्चर ऐसा था, एक लेसन ऐसा था, जिसमें लिखा था, भगत सिंग आतंकवादी थे जो पाठ्टे करम भगस सिंग को आतंकवादी पढ़ाए उस पाठ्टे करम को हिंदुस्तान के स्लेवस का हिस्सा नहीं होना चाहिए यह 2015 से पहले का यह भी सच है जाहिर सी बात है कि हमें पाठ्टे करमों में इस देश में जो कुछ हुआ उसके बारे में जरूर बात करनी चाहिए और एक्टिविजम की आपने बात कही हम सब जानते हैं बहुत सारे लीडर्स इस देश के जो हैं वो दरसल स्टूड पॉलिटि किस तरह की हो यह भी आज एक सवाल जरूर उठ रहा है और खास करके नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर जो है सवाल जरूर उठ रहा है लेकिन इसी विश्य पर भी हम जरूर आएंगे क्योंकि यह आज जो हम देख रहे हैं कि सूड़न्स जिस तरह से आक्रोशित है उस क्लाइट्सभाटी नाम में राष्टवागी है तो राष्टवागी तो सभी है इस जेसकी पॉलिटिकल पार्टियां लेकिन ऐसा लगता है कि नय भारत के तेवर जो है उसका आनंद राश्टवाधी कांगरेस पार्टी भी ले रही है क्योंकि आज आप शीव सेना के साथ बिलकर सरकार में बैठे हैं जो एक दब आपोजिट विचार दारा की तो मुझे लगता है नहे बारत के तेवरों का अनंद आप ले रहे हैं अपनी बात रखिए अशुक जी आप से एक आग्या चाहता ह हुआ चात्र बैठे थोड़े खड़े रहे कर उनके साथ समवाद कर रहे हैं एक वह बेटो तो ऐसा एक अलग महसूस हो रहा है खड़े रहों तो ऐसा लगता है साथ में आपने मेरा काम असान कर दिया अब नमस्ते विबड़ी सबसे पहले तो मैं राजसनी ग्रूप का करते हो देखा होगा लेकिन असलियत में हम एक दुसरे को कुछ नहीं करते हैं तो आप घर गबराई ने गीता जी ने अपनी बात रखी मेरे जहन में या मन में बार बार एक सवाल आता है कुछ दिनों से मतलब मैं पिछले पांच-छे सालों चे साथ सालों से इस विचार वाला हूँ मैं ठीक है मानी लेकिन पिछले एक दो साल से जो बाते हो रही टेलेविजिजिन चैनल पर हो या रास्तों पर हो वो चीजे देखकर मुझे काफी सारे सवाल मेरे मन में भी आता है मैं अपने आप से पूछता हूं कि रास्ट्रवाद या इनों जी एक जगह पर जाकर रोज करूँ मैं भारत माता की जये वंदे मातरम जये हिंद अगर मैं रोज कहूं तो क्या मैं एक रास्ट्रवादी हूँ यह एक सवाल मेरे मन में आता है लेकिन मैं कभी-कभी यह सोचता हूं कि रोज सुबह उठकर क्या मैं या आप या आप में से मां आप से प्यार करता हूञ या अपनी माा से रोज कहना जरूरी है कि मैं अप conduct A हुझांल से मत हैं, कि जो सफिग मेरी माझा है, तो मुझे रोज रोज कहने कि जुरुटरः नहीं मेरी मां मैनी मजए, जो मैं प्यारतमाता किज़ेगी benefic 부 मां पून जाकर बोलते है मां लव यू मैं आप से बट पहा करता हूं और आप गर में कुछ चीजे तोड़ फोड़करे या घंगी करे खराब करे माहुल कलत करे कुछ भी कहे और वोई मा को घर में वो साफ करना पड़ता है अगर मैं मैं वंदे मातरम कहूँ भारत माता की जए करूँ और ऐसी बाते मेरे देश में करूँ जिससे मेरे देश का माहौल बिगड़ जाता है या देश में शांती नहीं रहती है तो वो रास्टवाद का कोई माईनी ने रखता, कोई मतलब ने रखता आप ये बात मानते हो के ने? मानते हो के ने मज़े बता ये कि क्या जरूत है देखे, कहने में और कर्म करने में बहुत फरक है कहने के लिए लोग बहुत कुछ कह देते हैं लेकिन क्या वो करते है रोज यह करना बहुत जरूरी इसलिए मैं हमेशा यह सोचता हूं कि रास्टरवाद की परिभाशा जो है वो अगर अगर अपन समझ ले तो बहुत सारी चीजियों का बुलतर मसलों का हल मिल जाएगा अभी नए भारत की नई तेवर की बात करते है आप अब जयसे युवा है आप जो युवा यह तिव तेवर जो है वो तै करें नए भारत की सोच है आज अगर हम देखते हैं की बहुत बार ऐसा कहा जाता है कि यू आउर इन POLITIC insatur में हो राजकारन खराब है राजकारन में जानाने चाहिए आपॉलिटिशन लोग देखरे इस वहां फैली है या कुछ गलत बाते होती है ठीक है लेकिन अगर आप जैसे लोग स्टुडेंस जो है जो हमारे भविष्य है जो फ्यूचर है आप अगर राजकारन में आये आप अगर अपनी सोच जो आप सीख रहे हो एंजीनेरिंग सीख रहे हो साइन्स सीख रहे हो या मास म करने चाहिए आप जहां जाकर जो तरह से महौल पैदा करते हो महौल तायर करते हो वह महौल उस तरह का रहता है अगर आप जैसे पड़े लिखे हो और लोग जो समझदार हो वह अगर वहां जाकर राजकारन करेंगे तो हमारे देश का भलाई होना है आज अशोग जी बता राजकारन अगर कॉलेज हों में या स्कूल हों में जा कहीं पर भी आता है तो वह राजकारन से कुछ महौल खराब होता है लेकिन वहां दो तरह के लोग है जो यह सरकार के साथ में हैं और जो सरकार के विरोध में हैं तो क्या अगर सरकार के विरोध में रहना महौल को खरा चात्रा जो तयार हो रहे है उनकी सोच जो है वह अलग तरह की सोच और मेरे इसाब से यही चात्रा एक नए भारत एक नए तेवर्थ एक जनम लेगी और वहाँ से आगे लोग जा कर एक फायता होगा अभी बात रही एकनॉमी अब हम कहरें कि एक एक एकनॉमिक तो में तो घंटो बात कर सकता हूं आप देखे 45 वर्ष में जो अनेंप्लॉयमेंट करेड कभी इतना गिरा नहीं था आज अनन्फडॉयमेंट है इतना मतलब इंप्लॉयमेंट नहीं है 42 years में एकोनोमी के ऐसी हालत कभी नहीं हुई थी जो हालत हुई आप कोई भी सेक्टर में देख लिए मेरे बास लिस्ट है में छोटा सा लिस्ट बना कर लाया हूं जहां डेटा लिखा गया है अब स्टैक्फिलेशन नया शब्त पहले बार जब स्टैक्फिलेशन आया तो सब लोगों ने डिक्स्टरी गूगल कर दिया स्टैक्फिलेशन क्या है स्टैक्फिलेशन इस्टैक्फिलेशन इस्टैक्फिलेशन में रहा है कुछ बढ़ने रहा है और इंफलेशन बढ़ते जा रहा है तो स्टैक्फिलेशन आ गया और आप कोई भी सेक्टर देखिए महारा नहीं भी जो पकोड़े टलते हो अच्छा बनाते हैं लेकिन अगर मुझे पकोड़ेत थलनाता मुझे जा कर पकोड़ी थी ने प्रहाइए और बाद में तो ऐसी बात हो गई का lors कांदे हैं कि अदा का भव कांदे कांदे से भाई आपको तो पता नहीं मेरे अच्छे दिन आगे लोग मुझे खा रहे हैं तो बात यह होती कि कहने के लिए लोग कुछ भी कहते हैं हमारे मंतरीगंड क्या कहते हैं कि आटो मोबाल सेक्टर लो है क्योंकि मिलेनियल जैसे आप जैसे मिलेनियल है वो ओला और अबर यूस करते हैं तो ओला और अबर कहा से खरीदी करते गाड़िया तो नहीं ले और ना तो तो एकोड़ी हो रहा है क्योंकि आपको आपके पास जवाब नहीं है आपको पता नहीं क्या कहना इसलिए आप हर तरह की बाते करते आइस्टाइन और न्यूटन की बिज़ फ तो जोब डित नहीं जोग उपने लोगों ने कि आप लोगों मैं से साइध समने मूडिस के बारेच जाद वह एक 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 नामी रेटिंग बताता है ठोड़े समय पहले जब मूडिज ने हमारे एक नामी के रेटिंग था दिये ते सब जो भी channel पर शानतों भी सात्पे था महुत एंगा मुडीज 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 कर रहते है कि मुडीज ने का आज वोही मुडीज ने GDP के बारे में बात ऐसी की है कि औह घट जा रहा है बोट मतलब negative है आज कोई मुडी की बात अ कि नहीं कर रहा है कि मुडी के हिसाब से अगर अपने को 5 trillion economy हमें पहुचना है तो हर कौर्टर में 8% GDP ग्रोथ होना चाहिए आपको लगता 8% GDP ग्रोथ होगा मुझे तो ही नहीं लगता एक फाइनल मिट लेता हूं आपसे मेरा आपसे यही कहना है क्योंकि समय की पाबंदी है आप जैसे लो जैस करता तो आपको भी काम करना पड़ेगा अगर आपके घर के बार कच्रा है तो आप उस नाग बन करके ऐसे निकलने जाएए आप जाएए अपने जो पब्लिक रेपोजेंटेटिव है उसे जाकर बताईए कि भाई यह कच्रा निकाला क्योंकि मैं आपसे बताना चाहता हूं मोदी जी जो है वो मेरे भी प्रादान मंत्री है वो मेरे पक्ष के नहीं है मैं राष्ट्रवादी कॉंग्रेस का हूं वो बीजेपी के है लेकिन वो हमारे आदर्निय प्रादान मंत्री है और एक बार जब जो चुनकर आता है तो वो अपने पार्टी का MLA, MP या नगर सेव अगर तरक्की करना है तो आप एक बारत को आगे जाना है अगर तरक्की करना है है शुक शान्ती समरुद्धी में रहना है तो आप जैसे लोगों को राजकारन में आना पड़ेगा और यू हैफ टू मेक डिफरेंस थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया क्लाइड क्लाइड ने अपनी बात मजबूती से रखी जाहिर सी बात है कि इस देश में सरकार या प्रधान मंतरी जो हैं वो सबके हैं और उनको चाहिए कि सबकी बात करें और प्रधान मंतरी कहते भी हैं कि सबका साथ सबका विकास लेकिन क्या वास्ताव में सबका साथ सबका विकास ये जमीन पर हो रहा है खासकर कि महिलाओं के अगर मैं शेत्र की बात करूं महिलाओं क साथ थे और योगीता जीने जब एरपोर्ट पर उतरते ही मुझे एक बड़ी खुशक्ब्री सुनाई है कि जो निर्विया के बलातकारी थे उनको 22 तारीक को ही फांसी होगी ये खबर सुनके बहुत अच्छा लगा क्योंकि पूरा देश इस खबर का इंतजार कर रहा था निर्विया के बलातकारियों को फांसी हो कब हो उसका पूरा देश इंतजार कर रहा था लेकिन सवाल ये है कि इस देश में हम नए भारत की बात करते हैं तो एक निर्वया को हम साथ साल तक इंसाफ नहीं दे पाते और उसके बाद हम देखते हैं कि हैदराबाद में एक दिशा और आ जाती है ऐसी तमाम बेटियां हैं जिनके साथ बलातकार होता है जगन में बलातकार होता है और उनको बुली तरह से मार दिया जाता है और इस विशे में हम देखते हैं कि देश के परदान मंतरी खामोश रहते हैं इस विशे में हम देखते हैं कि ग्री मंतरी जो है इस विशे में खामोश रहते हैं तो अगर यह नया भारत है तो नया भारत अपनी बेटियों को पीछे छोड़ करके कैसे आगे बढ़ेगा बेट बहुत अच्छा बोला कि मा होती है घर में तो इसको रोज रोज आई लव यू नहीं बोलते पर कभी-कभी मन करता है वंदे मातरम वंदे मातरम कभी-कभी माँ खुश भी होती है ना बोलने से इसलिए मैं देखे मैं महिलाओं के राइट्स के लिए काम करती हूँ और स्पेशली सेक्शल वाइलेंस पे तो मैं गुमाफिरा के यही बात लाना चाहती हूँ जी अशोग जी ने शुरुवात की कि नेशनलिजम की बात कर रहे हैं एकॉनमी की बात कर रहे हैं सारे मुद्दे जुड़े हुए हैं महिला सुरक्षा भी इन सब मुद्दों से जुड़ा हुआ है नेशनलिजम से स्टार्ट करते हैं और फिर मैं बताऊंगी कि वह महिला सुरक्षा से कैसे जुड़ा है जब हम कहते हैं nationalism, आपको क्या समझ में आता है nationalism से, कोई बोलना चाहेगा nationalism, जैसा कि गीता ची ने भी बोला nationalism, the very base of nationalism is our constitution, हमारा जो सम्विधान है, वो ही उसकी बुन्याद है, किसकी nationalism की, कोई मुझे कह दे कि मैं anti-national हूँ या national हूँ, कौन होता है बोलने वाला, कौन होता है कोई कहने वाला कि मैं national हूँ कि anti-national हूँ, क्या slogan बोलने से, क्योंकि हमने बोला, क्या खाली सिर्फ slogan बोलने से, या कुछ color की कपड़े पहनने से, या तिरंगा पकड़ लेने से, वो ही national है, नहीं, अगर जब तक आप अपने सम्विधान की इज़त नहीं करेंगे आप anti-national है, और हमारा सम्विधान क्या कहता है, क्या कहता है हमारा सम्विधान, जिस दिन हमारा सम्विधान बना था, क्या लिखा था, कोई जानता है इदर, कोई बोलना चाहेगा, we the people of India, can you repeat after me, we the people of India, sovereignty decides to constitute India as, sovereignty decides to constitute India as, as socialist, secular, democratic country, right, democratic republic or country, तो इसमें अपने आप में हमारा constitution हमें सब बता देता है, कि हम धर्म निर्पेक्ष हैं, democracy हैं और हम समाजवादी हैं, तो हम इन तीन शब्दों के ऊपर हमारा सम्विधान खड़ा है, अगर हम इन तीन शब्दों को respect नहीं करते हैं, तो हम anti-national हैं, और हम nationalist कब हैं, जब हम justice, freedom, जो कि हमारे constitutional rights हैं, जो हमें बताते हैं कि हम सब equal है, opportunities equal है, freedom of expression है, right to faith है, gender equality है, वो हमारा सम्विधान है, तो चाहे सरकारे Congress की हो या भाजपा की हो, अगर वो हमें ये rights देती हैं, तो वो nationalism वाली parties हैं, नहीं तो वो भी anti-national हैं, तो मेरा आप से एक ही, आप youngsters हैं, आप नह जनरेशन हैं, और आप से पूरी उमीद है कि आप इसका difference समझेंगे, और अपने सवाल करेंगे नए भारत का निर्मान आप ही करेंगे, नए भारत के निर्मान में महिला सुरक्षा, आज की डेट में सबसे बड़ा मुद्दा है, जब ये JNU पे fight होती है, NRC पे fight होती है, क्योंकि उनको पने समविधान के बारे में जानकारी नहीं है, जिस दिन आप अपना समविधान पढ़ लेंगे, आपको कुछ और समझने की जरूरत नहीं, आप अपने राइट्स को समझेंगे, पर क्या इस पे रियल जो मुद्दे है, जो रियल हमारी लड़कियों हमारे जैस में हर तीन मिन ek बालातकार हो रहा है, हर तीन मिनट में दिल्ली में खुद में काम कर्थी युस विशे पर दिल्ली में ही न России, विल्ह थीं ताई के सतनी थिदानी ए छो Elizabeth करों जारों के साथ बालातकार कर कर रकों ध्य divertikों को ळातिया कर जाती जातीये जहाती है, पर न जब तक नहीं आएगी, जब तक मानसिक्ता नहीं बदलेगी, क्योंकि हमने अपने समविधान को नहीं सब्जा है, तक-Tक महिला सुरक्षा भी नहीं आएगी. जब तक हमारी सरकारें हमें ऐसे मुद्नों पर उलजा कर रखेंगी, जहां पर हमारा ध्यान और उर्जा चले जाएगी, हमारी यूथ की, जैसे कि JNU में और जामय में हो रहा है, वो उर्जा नहीं जाकर, अगर उर्जा अच्छी जगा पर जाए, महिला सुरक्षा आए, और एक एकोनमी में डेवलब्मेंट आए, इंटरेलेड़ेड़ है, अगर एकोनमी स्टॉंग होगी, तो महिला स्टॉंग होगी, महिला स्टॉंग होगी, तो ये बाते रखते हुए मैं अबस अपने वारी को विराम दूंगी, थेंक यू सो मच, शुक्रिया योगिता जी, यो असल राष्ट भक्ती क्या है फिलकूर ठीक बात है अगर सम्विधान के तहत कोई काम है तो वो देश के लिए सम्विधान के तहत नहीं तो देश के खिलाफ गाम है पर अगर यह पियमाना है मैं चाहूंगा जब यह जब चरचच शुरू होगी तो क्लाईलो साब से मैं तो क्या वो देश विरोधी था, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि उस वक्त जब JNU में ये पूरा बवाल हुआ, 2016 में, और जब ये नारे लगे कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, इंशाल्ला, इंशाल्ला, उस वक्त जो सांस्कृतिक संध्या, मैं इन्वर्टिड का, आयोजन चातर संग की तरब से किया गया था, उस में ये कहा गया था, कि क्योंकि अवजल गुरु की जूडिशल किलिंग हुई है, इसलिए हम अवजल गुरु के पक्ष में उनकी बरसी मना रहे हैं, अफजल गुरु को फांसी देने वाला कौन था अफजल गुरु को फांसी दी थी देश के संविधान ने अफजल गुरु की फांसी पर हस्ताक्षर किस ने किये थे देश के राष्टपती प्रणाव मुकरजी ने अगर देश का सम्विधान किसी को फांसी देता है और हम कहें ये जुडिशल किलिंग है और हम देश के सुप्रीम कोट के जजों को अगर हम किलर कह दें तो क्या ये सम्विधान सम्मत है क्या ये सम्विधान विरोधी नहीं है तो फिर पूरा वो आंदोलन देश विरोधी आं लोग बहुत सारे लोग उनको लेकर तमम तरह आगी उत्तर प्रदेश को लोग कहते हैं कि बीजेपी का एक रॉल मॉड़ल है ठीसे बीजेपी आएगी और बीजेपी आएगी तो कहीं ना कहीं अब तक नरिंद मुदी आए तो भगवा नहीं था लेकिन जब योगी आदितना मुख्यमंत्री बनते हैं तो भगवे में आते हैं कुछ लोग कहते हैं कि शायद 2024 नहीं 2029 में योगी आज इतना देश के प्रदान मंत्री हो सकते हैं बीजेपी की तरफ से और फिर सावाल ये भी है कि अगर वही मॉडल है तो वह कैसा मॉडल है जिसमें अपने ही देश के जो पर आते हैं और TV पैनल पर क्लाइड जी अगरी करेंगे कि 20 और 30 सेकंड का इंटर्वेंशन करना भी बहुत मुश्किल होता है तो एक कैप्टिव ओडियंस के सामने 6-7 मिनिट मिलना एक टीवी पैनलिस के लिए लग्जिरी है तो थैंक्स फो बाट फस्ट अफॉल दिगे नए भारत के नए तेवर मैं तोड़ा डिसपॉंटेट हूँ कि जो पहला सेशन था उसमें जोश बहुत था मेरे काल से या तो हम लोग रोचक उतने नहीं है शहजाद यहां बैटे दे और बड़त मजे कर रहे थे और या फर खाने का असर है तो एक बार चेक करा जाए तो है तिंग हम ही में कुछ प्रॉब्लम है मैं ट्राइ करता हूँ शहजाद वाली कुरसी वे बैठा हूं तो कुछ उसका विक्रमा दितते है एसेंस शहदा है मुझे मैं लिगे अशोग जी नाशलिज्म और एकॉनमी इस सब सब कुछ कवर हो गया आप नेशन के साथ कैसे इंगेज करते हैं और एकनोमी के साथ कैसे एंगेज करते हैं अगर आपने दोनों बातों पर कर लिया तो आप हर मुद्य को एक साथ पकड़ सकते हैं मिरेकाल से हर स्पेस के हर इस्टूशन के इस कॉलेज के भी एक एक नेशन के कंट्री के एंगेजमेंट के रूल्स होते ह आपके college के भी कुछ return rules होंगे, कुछ un-return rules होंगे. जैसा Gita Ji ने कहा, भारत वर्ष, सबसे पुरानी living civilization है. बहुत सारी civilization बर गई हैं, लिए भारत आज भी अपनी प्राचीन civilization को maintain करता है. उसके भी कुछ said rules हैं, कुछ unsaid rules हैं. मैं उनिस्तो साथाववन जब मैं माजादी मिली, तो उस समय के social leaders ने, political leaders ने, ने के ने इंगेज करने के रूल्स मनाए और एकनोमी को ने के रूल्स मनाए जो से मैं अकाड़ी में गाता हूं, उस पे left का कपजा हुआ. और जो एकनॉमी को एंगेज करने के रूल बने उस पर नहरुवियन शोसलिंग जिसको समाज वाज जो आपको भी पता होगा वर्ड एमर्जेंसी में गुसाया गया भारत के ओरिजिनल प्रेंबल में नहीं था वो तो नहरुवियन शोशलिजम उस वर्ड को पकड़ लिया अब इन दोने से हुआ क्या जब लेफ्ट अकैडमिया ने जिसका मूल सरुद जेहन नहीं हुए उसने पूरे हमारे अकैडमिया को पकड़ लिया उसने किसे परवावित करा हमारी टेक्स बुक्स को करा जो हमारी तो पस दो पंक्तियों में इबढ़ गया यह हुआ टेक्स बुकों है जब जब सर्दार पटेल ने कहा कि सुमनात मंदर को रिवाइब किया जाए तो तो पंडित जवालना नहरुन का मुखाल उडाए कि तो हिंदू रिवाविलिस्म है यह क्यों करें आप उसको तो पुरा करेंमी की बात करों तो सिंपल जो सरकार के साथ और अग्तेम च्रफ है की की कि अलेक नजिके बड़ी मज़ेगी कि ऐसे बो महरास्ता में बैटेगा यह फिल्म यह यह विल्मा में इसके अथ धिया एक अ त sabemडिस्रगि निहीं के पूसर्स की उतल tien लहा है कैसेए सोचलेटली हर बनिया जो जडहा जाता है उसके मोजा हिंडि पगड़ के टेंडर टेंडर बिल तेंडर कर रहा है यह मोज दो इसक चिछ pequका एंकई करना ओर शट已經 से निडेल कर अगाइदेल की तो यह थीतिश अब मैं तोड़ा शॉर्टकट मारता हूं एक दम से 2014 2014 आते आते हैं शोग जी और आपने अपने जनलिस्ट वाले वीडियो में जो वायरल हुआ बता है 2014 के बाद यह पूरी ग्रामर पलटगी यह पूरी की पूरी ग्रामर पलटगी कि आप नेशन के साथ कैसे एंगेज कि रॉफ्ट आपको अधारन देता हूं मौत सारे उधारन देशना को लिख के लाया हूं 2014 चाह्ण की बाजबा सरकार यूगा स्कूलों में लाना चाहती तो कहा गया नियोगा तो कमीलों होता ये कैसे ला सकते हैं लेकिन 2014 के बाद विश्यू के 200 देश इंटरनाशनल योग बादे मनाते हैं यह ग्रामर चेंज हुए इसलिए बहुत सारे लोग विचलित हैं अब मंबई और डेली में हर जोंसी वाली बहली इवाली मथी। तीन माजे नहीं पतीं हैंब नहाएंब मेर के आफे हृता हैं यह विए पंशेयो के मन्च आप जैपो रिटिरेचर फेस्टीवल के मंच पे जब मायावटी का बैटा है तो मैं भी बैटता हूं योगी इतनात का बैग्रफर भी बैटता है अब केवल खान मार्केट में उनका अधी कब जाए यह ग्रहमर चेंज हो गई है कि सत्तर साल से सत्तर साल से भगवान राम को उनी के देश में उनी के शेर में हमने टेंट में रख रखा था सत्तर साल बाद आज उनको घर मिलने जा रहा है यह ग्रामर चेंज हुई जम्मु कश्मीर जो भारत का मुकट है जो भारत से अलग कर रखाता है 370 को अटाक है जम्मु कश्मीर आज हमारा पूरा हिस्सा बना है यह ग्रामर चेंज हुई आज अगर वायर एक एक ओनलाइन वेबसाइट अगर एक खानी लिगता है तो स्वराज मैं भी खानी लिगता है अगर एक डाउटफुल स्टिंग होता है तो आप इंडिया उसके अगेंस में आता है यह अब आप एक तरफा खानी नहीं चलेगा अब नरेटिव इधर काए अगर मैं एक नॉमी पे आऊं तेके नॉमी कैसे चलती थी मैंने पहले का लाइसे परमिट कोटा राज से चलती थी हम विछले 20 साल से देख रहे हैं जीस्ट पर डिबेट चले जिस्ट आज की बात निए अगर आप डिबेट देखें उसकी जीस्ट कॉमन कैसे करना है हमने इसको थोड़ा करा फिर जीस्ट में उसको कैसे कमाइन करा डिबेट चल रही है सब को पता है जीस्ट जो भी सरकार लाएगी दिक्कत होगी उसको प्रेटिकल अपोजिशन जेलना पड़ेगा मैं खुद एक कैसी कंट्री साइपरस में रह चुका हूँ शोग जी जहां पर क जो हो गया एक डेट साल कुरे देश माफरा तफरी मची लोग कन्वर्जन करते रहे किसीने प्राइस ओवर प्राइस कर दी किसने अंडर प्राइस कर दी जीस्ट भी उस तरह का ही फंडामेंटल कानून है आई मैप से लेकर वर्ड बैंक सबने तारीफ करिए कि इतना आप अब आचिंग लॉल आए हैं यह इस्टी के साथ आपको बहुत सारे बहुत सारे वह पारी आपको अगला बिना कैमरा के बताएंगे जीस्टी के साथ एक और चीज आई है अब बैक क्रेट ले सकते हैं और स्पी का बड़ा स्टॉंग सिस्टम लगा है अब टैक्स एवेट क संब्सक्रे motivate करना मुश्किल है यह नया रूल है अभाइट थी इंगेज करने में दिक्कत हो रही है है अलए पहले आप जिसतरे सबीचहरत这 आप आज आज अब बिस्टनस यह कर सकते हैं पहले आप फोन कॉल पे फोन कॉल पे लोन दिया मिला करता था हमें दिखा कितने बड़े-बड़े बैंक जो एंपिये हुए थे 2014 के पहले से एंपियर हो रहे हैं जो पोस्टर गर्ल थी बैंक समाज कि आईसी आइसी आइसे की चेमन वो भी आज एंक्वारी जेल रही है यह नए रूल है अगर आज आ लोन जैनल समुन अचैन दिखाक बहार भाग जाते हैं तो आपको बार लाने की कवायत करेजाती और आपकी आपकी प्रोपर्टीसी कर दिघाती है क्योंकि अब एक्नोमिक एक एंफंडल बन गखें अगर आज आप अपनी कंपनी को पहले क्या हो बनाई दिवालिा हुए ज चोडा और निकल गहीं, लेकर दों स्वेश्व एपाई। और निकल गहीं, लेकिन अब इश्डूवएंसई और बंगरप्सी कोड है। इससे हने इस कहला है। कि 2014 के बाद, सहे सुसाइटी से एंगेज करें के, नशन से एंगेज करें और उनिम कare एकोनोमी से इंगेज करें के रूल बदल गये हैं जब भी बड़ा रिस एकनोमिक रिफार्म गनाता है, यूर जा शाख रहता है जब भी कोई बड़ा रिफार्म आता है शौक को लेने के लिए नए सिस्टम को लेने के लिए नए नए रूल्स को डॉट करने में एक लेड़ साल लगते हैं आप देखिए डेड़ दो साल में एक नौमी छे साड़े छे साथ और साथ परसेंट पर जाएगी बहुत बहुत ब बात से शुरु करता हूं को कि आपने एक बात कै contestant के अपने संबहोदन में के अपने प्रारं में उसमें कहा बढ़ बंखीन जरूरी ने कि आपने करेंपकर बारता की आपको अपने प्यार करते हैं जरूरी में कि आपको जन्डा उठाना पड़े या बल्कुर ठीक बात थे वंदे मातरम का विरोध करते थे जो लोग कल तक इस देश में तीरंगा यात्रा निकलने के बाद एक यूऒख की हत्या हो जाती है तोकि कहार जाता है कि तीरंगा यात्रा अपने निकाली तो आपने लोगों को प्रोवोकेट कर दिया, उसी जगह पर उसी देश में आज अगर OVC साथ तिरंगा यात्रा निकाल रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि तिरंगा लेकर घूमना, तिरंगा लेकर भारत महा तक निजय करना, उसमें कुछ भी घरत नहीं है, उसमें साबित करने वाली बात नहीं है आज वो साबित क्यों कर रहे हैं, देखे, मेरा कहने का मतलब यही है, कि मेरा जो रास्टरवाद है, वो मेरे दिल में है, मुझे किसी को सिद्ध करने की जरूत नहीं है, मुझे मेरा रास्टरवाद जो है, सिर्फ मेरे देश को सिद्ध करना है, किसी व्यक्ति को जो बोले क कि आप अगर भारत माता की जए बोले या वंदे मातरम बोले तो ही आप रास्टरवादी हो उसको सिद्ध करने के जड़त नहीं मैं रोज बोलता हूँ लेकिन अगर कोई मुझे के आपको बोलना ही है तो आप किसी से जब अब कर सकता ώं ना आप कर सकता हूं या तैजिए एक आप देश जो है अमें आजादी देता है तो जब अगर आप किसी को कहते है कि अगर आप ये बात कहेंगे तो ही आप रास्टरबादी हो अगर बात ने कहें तो आप कौन होते हैं ये सवाल करने वाला ये ये बात आप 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 देखें ये बात आई कहां सी कुछ ये ये बा तो यह मैंने डून करने लाए मैं आपके पैनल पर आता हूं आपने डिस्कॉशन किया है उसमें लोग चर्चा करते हैं तो यह आज का जो मीडिया जो स्ट्रॉंग है इहीं अचे बाते बहर लाई है और मैरा अंतोन उसे यह कहना था उनुने सब चीजें कह दी की 2014 से यह घ्रामर हो गया 2014 से घ्राम मैं बगवान का शुक्यादा करता हो कि उन्हों ने यह नहीं कहा कि स्रुष्टी का निर्मान 2014 के बाद हो गया कि थैंक्यू कि इतना 2014 ग्रामर दोन और और अच्छी बात बोलता हूं मैं कि इनों ने 2014 के बाद ग्रामर का निर्मान हुआ उवी नहीं का अच्छ हो गया यह तो हमें लगता कि क्या बात है करके क्योंकि हर चीद 2014 के बाद 2014 के बाद पहले तो कुछ था ही नहीं किया देश में और राष्टबाद की राष्टबाद की रामर का निर्मान हुआ ने वहीं बोल रहा हूं राष्टबाद इन से कोई बोचे तो सही है यह यह तो इसका मेरा यह कहने का मतलब है यह आज यहां पर भी आप लोग सब बैठे इसमें कितने लोगों ने आपके माता-पिता ने प्रश्ट प्रश्ट इस बीजेपी को वोट दिया होगा तो अप उसका मतलब यह है कि 2000 पहले के पहले जब को अधिया होगा दुम्ति द्व लूजारे देटीट प्रशन अब्स ना ना कि इस अधिश्चित लीगशन की बात तरहें ने की तरह ने गिता जी ने की एक गिता तो उसका मतलब मैं यह कहना चाहता हूं कि आप में से जो बैठे हैं उनके माता पीता जिन्हों ने 2014 के पहले कांग्रेस को वोट दिया क्या वह सब क्या एंटीनैशनल है क्या है क्या एंटीनैशनल मेरे वह सवाल है कि हर बात आप करें 2016 के बाद जिसी ने मोदी जी को और एंडी को वोट दिया और आश्टरवाद है और जिन्होंने वोट ने दिया देखे इसी क्या हक निए बनता कि मुझे यह सवाल करना है या कहने हूँ कि मैं एंटीनैशनल हूं मैं भारत का वासी हूं मैं हिंदुस्तानी हूं मैं जीआ आप मुझे सवाल ना करें और अगर मैं आपको वोट नहीं दू तो मैं एंटीनेशनल हो आपका प्रमान पत्र हमें नहीं चाहिए यह बाद याद याद में महाराश्ट में मुझे सुनिल्दत साब के एक बात याद आ रही है हलाकि इस से बहुत सब्मंद नहीं हो सकता लेकि क्योंकि कुछ लोग सवाल है कि आप अपनी मां को रोज नहीं बोलते कि मैं आप से प्यार करता हूं एक पास उनिल्दत साब ने का था कि जो देश है वो आपके लिए देश से वो प्यार कीजिए जो आप महभूबा से करते हैं तो महभूबा को आपको आई लवी रोज बो पड़ता है मां को आप मेरी बात कर रहे हैं मैं अपने भारत माता को मेरी मां समझता हूं और महां को हमेशा प्यार करेंगों मरने तक कि अज़ कि लूस कि युप पात कही आप पिल्कुल ठीक कि किसी नहीं कहाए कि आप में तरुकार के साथ घड़े हूँ अरे लेकिन देश के साथ तो खड़े रही है डेश के साथ ही नहीं कड़े हो तो उसका जो अगर अब पटा यह पीचे के बोल जिए मैं आप से कह रहा हूं कि मैं अभी तक ऐसोक शिरवास्ताओं के रोल में था लेकिन अगर आप रुबब्लिक टीवी बनाइए तो मुझे अरनम को सवामी के रोल में पड़ेगा फिर आपके पास बोलने का इस्सा फिर आपके पास बोलने के ले बहुत कम वक्त होगा 80 परसेंट वक्त मैं ले लूंगा तो इसलिए प्लीज डिसकुशन को एक दुसरे को सुने भी और हम उसके बाद दुसरी की बात का जवाब तो आपको एंडिनर्नाशनल के हैंगे अगर अगर आप खड़ेके दिलाइख खड़ें आप आप थे सांद होगा जाए उसाथ करेव देश के साथ करेंगे जाये हैं अबह सब लोगई हो जाएए जाए खड़े ऑब्स तीक हरा हम देश परदेश के साथ खड़े होगे और आपने नहीं कहा हम हमारे मन से हमारे दिल से खड़े हुए बहुत बढ़िया आपको इसके लिए सादुवाद यही तो परिवर्द है जिसके हमात कर रहे हैं यही यही बदला है हम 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 सुनिये हम इस ड्रेवेट को जाएं चाहते हैं हम फिर कहिरो मैं कि राश्रवाद का मुद्धा है कि हरें कि ऌरॉंसे आपको खड़ा कर दिया लें ठोड़ा मुद्धे की बश्खारते हैं तो आप बताइए जवरंग क्यों ठोपा जा रहा है लेकिन अगर कोई व्यक्ति अगर यह कहता है कि मेरे अगर मेरी गर्दन पर चुरी भी रख दोगे तो भी में वंदेता मातरम नहीं बोलूगा तो आप उस व्यक्ती को क्या कहाँगे थे फंधियो थे नहीं कि अजह जाते है तो समय की अजाया थे के नारे लगे एक देश के तो रख दर डखले के अज़ी थे किला इना थे थर्फ करा जाएगल को मर्युों पर भी मिलेंगे हैं अब्त गुरिण गुद 3 संवीधान के तूबंदान के साथ हम सबको फड़ा होना थच्झा है harp कि इसमें हम सेकुलर और जो हैं साथ में आर सोचलिस्ट शप लगा हुए लेकिन आपको मालूम है कि ये शप कप जुड़े संविधान में 1976 में नहीं नहीं शुरसे आपको संविधान का गाली कि अधिया है यहां जब राष्ट बाती है और एक बात में अपनी बात रखें योगीता जी भी कुछ कहना चाहरे हैं हम सब कहना चाहरे हैं लेकिन एक बात नहीं रखी जो एक बात इन्हों ने रखी जाईसी बात है कि अभी हम यह एक तरफ विपक्ष में एक तरफ यह पक्ष की बात हो रही है लेकिन अभी जब गीता जी ने कहा कि अगर आप यह कहते हैं कि बंदे मातरम नहीं बोलूंगा मेरे गजल पर कोई चाकू भी लगा देगा तो योगीता जी ने कहा कि वो जो ऐसा कहेगा वो दरसल देश देउस तो अक्षाइन को अगर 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 आप यह मॉबोवेसिस आप देश दो ही है कि मैं नहीं मानता है यह हम नहीं पड़ें हम किसी को हम नहीं कि सेड़ीकरण नहीं उसे जब मैं हम वहां खड़े थे हमने सबसे रिक्वेस्स किया कि आप खड़े हो जाए यहां कुछ इने चुने बच्चे थे जो बैठे थे मुझे कोई हक नी बनता उसे अंटिनेशनल बोला उस वो नहीं खड़ा हुआ यह खड़ी हुई उसकी चॉइस है यह फ्रीडम चाहिए हमें देश में कि अगर मैं चाहूं तो खड़ा रहा हूं मैं तो नहीं खड़ा रहा हुँ यह चॉइस है हमें हमारे देश में जो चॉइस नहीं दिया जाए मेरे गाल से तो सारे खड़े थे हाँ यहां पर तो आप बनाते हैं यहां पर मैं बताता हूं वह लाइन में बच्चे जो थे वह बैठे थे आपका कोई हक नी बनता कि नेरेट आप सब रास्ट्रेबाद हो किसी को भी यहां बैठे खड़ा हो बहुत सवाल है लेकिन इस देश में यहां किसी को नहीं कहें कि भारत तेड़े तुक्रे होंगे इंशाला अगरी यह कहने का किसी को नहीं है इस देश में इस देश में कश्मीर की आजादी के लिए बात करना यहां किसी को नहीं है चांतरु साब अपनी बात रखिए लेकिन जी चांतरु साब तकलीफ शायद यह है जो वह कह रहें कि सेकुलर वाद की जो डिबेट है यह किस दिशा में दाली है हम तो कहते हैं देश करने सेकुलर है सेकुलर वाद्शब कभ डला कभ देला इसे चोड़ कर यह सब्सक्राइब करें हैं नहीं है सेगा विरोग है कैंपजस में कुछ कैंपस एपने नहीं को आख सो हैं गॉस्टंट है जब फिए का पुछार गया उसपने का फुरी कश्मीर इंटरनेट कर दीजे अबी तीन निच का पोस्टर और लगा है तेलिक ते उसको आपको पता है क्वारत में क्या मतलब होता है परीकश्मीर के नाम से कितने सारे पंडितों को बढ़ाए गया थोड़ी थी मिनट की बाद है तो जब सीए का अंदोरन चल रहा है उसमें फ्रीकश्मीर के जब नारे लगते तब मुझे यह सरकार के वरुद्ध है या देश के वरुद्ध है जब जब शाहिन भांग में चैनल जो चाहिन वाली आजादी इननावी अज़ादी कौन सी है जब वहां पर स्वास्तिक को टेडा मिला करके बनाया जाता है और फिर उसकोई कहता है कि नहीं तो हिटलर का है कोई यह तो चुनाव का चेन था उसमें कन्फूशन करेट कर दा यहां यहां पर दिककत है अई दो शुदेंगे शुदेंगे लिए इस लेडियों अई जया वह फिर इस लिए शुदेंगे बस आला का नाम रहेगा तेरा मेरा रिष्टा क्या लाय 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 है आँ वर्क्राइस ए सारी ए सारे एक्जक्त यह नारे projects in 1989 1990 1990 1991 में कशमीर का olur सारे सारे भॉर क्राइज है इसका क्या मतलबा असका इसका शाहिनबक्ड सम्हẽड़ा मतलब है आपको बता है अजाधी के नारे अजाधी के नारे है जोब प्रसमरी करें कंदिया इसे में सुन्डे में aha अज़ादी के नारे कश्मीर की अज़ादी के लिगे तब से भारत में अज़ादी के लागता है अब पाकिस्तान के सरपरस्थ हो गए और पर्थान मंत्री जी है उनको मन की बात करने का बड़ा शॉक है, उनको बोलने का है, थोड़ा शॉक तो है, सब जानते हैं, पर जब ऐसे मुद्धे आते हैं, जब यूथ को confusion होता है, जब थोड़ा सा वो डिवेट भी हो रहे हैं, मान लिया अगर हो रहे हैं, तो आकर वो क्यो नहीं एक लाइं में कि बिलीव में आपको बगाना नहीं चाहता हूं, इस देश में रखना चाहता हूं, जैसा बहुत बार कई बंचों से बोलने की बच्चे आप सल गलस समझ रहे हैं, मेरा जो यह था, यह कहने का मतलब नहीं था, आमिशा ही बोल दें आकर, आप टीवी कर अंदर को बोल देत हम अपनी बात कहें लेकिन क्योंकि हमारा यह संबाद का है तो मैं चारा हूं जो सवाल उठ रहे हैं उनका जैनुरी जो डूसरे लोगा सवाल का जवाब देने के उसको एड्रेस करने ही कोजिश करें जो एक सवाल उनने उठाया जो नारों को लेकर करें उनको उसी पर मुझे मुझे एक थोड़ा से शांत होकर एक रिक्वेस्ट है मेरा सुन लीजे मैं एक्चुली शांतनु जी नहीं बात कही ना उनको बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाता हूं और मैं बहुत खुश हो कि उन्होंने बात कि उन्होंने क्या कहा आपने ध्यान से सुना होगा बढ़ा कोई करना चाहता को में एक रिक्तिगत बात ना करें वेक्तिगत बात करें ने मुझें करने दो वह थैंक यू बोलना चाहता हूं ये कोई भी हो मैं अभी देख रहा था सामने से किसी महिला ने अपना सर ऐसे पकड़ा मैं इसलिए किया रहा हूं क्योंकि हम इसको वही हम शुरू कर रहे हैं तो हम टेलिविजन पर करते हैं तो तो मैं यही कहना चाहता हूं अशुक जी मैं रिक्वेस्ट करता हूं और शांतुन हो आप मेरे मित्रों शायद आप बोल गए ठीक है आप मित्रों तो आपसे तो नाराज की हो नहीं सकती मेरी लेकिन आप व्यक्तिकत ना हो क्योंकि फिर क्या होता हूं व्यक्तिकत होता है अंदर का हिंदुस्तानी जाग फिरो हिंदुस्तानी जाएगा अगर जाए तो फिर बहुत खयर हो जाएगी कि तुम लीजेगे वाक भी आपने बाध बढ़ी शब्ड का इस्तेमाल किया že अंत्यों कांफिज। यही मृता है इनके दिमाग में क manifest on high audio compared इंके दिमाग में dollars तो और इसलिए उन् six लेंbon आ सोचे तब जाकर आगब confusion निकल जाएगा एक बिल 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 यह गंबीर सवाल था मुझे लगता है सवाल का जवाब अभी आना जरूरी है कि अगर यह विरोध C.E.A. का है तो सवाल है फ्री कश्मीर के आज़ादी के नारे की हो जिन्ना वाली आज़ादी के नारे की हो और साथ साथ मैं कुछ नारे इस पूरे C.E.A. के खिलाफ जो इस वक्त प्रदर्शन चल रहा है कुछ नारे ऐसे लगे जो मैं टेलिविजन चैनल में भी नहीं बोल सकता यहां पर भी नहीं उसमें लगे थे जोगिता जी यह देश के सूरंट हो सकते हैं लेकिन क्या देश के सूरंट इस दिशा में आज जाएंगे कि वह एफ हिंदुत्व और अमित्शा इस तरह के नारे लगाकर अपने लिए C.E.A. के विरोध जताएंगे क्या यह नारे लगना क्या यह नारे ल प्रदान मंतरी जी खुद क्यों नहीं आकर एक बातशीत करते इन स्टूडेंस की इनके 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 दिमाग ते जैसे क्लियर करते की डाउट्स हैं जो इनके अगर कम्मिनिकेशन की जाए यंग्स्टर्स में एकका दुखा हर जगा कोई ना कोई ऐसा बैढ जाता है जाकर तो अगर आप बातशीत करेंगे तो मुझे लगता है बहुत सीजों का हल निकल सकता है अब हमारी लीडर्शिप को इसके बारे में सुचना ज़िए अभी हमारा मुद्धा एकॉनमी की बात अभी हम कर रहे हैं जैसे कि जब जब डिमोनिटाइजेशन हुआ एक मिनिट सर्क इसकार में कहीं नहीं संबाद की कमी है क्या ऐसा लग रहा है कि कम्यूनिकेशन गैप है अला कि जब हम यह कहते हैं जिसके शांतुली जी ने भी का मैं आपको एक्जेक्ट एक फिगर और दे देता हूं इस देश में करीब 900 से जादा यूनिवरसिटीज हैं और यह जो आप पर विलोद प्रदेशन हुए अठारा यूनिवरस्टी वहां शायद सौ सवा सो लोग तो ऐसा भी ने कि एक देश में हर यूनिवरस्टी में असंतोश है लेकिन फिर भी अगर जहां असंतोश है भी तो क्या यह संबाद की कमी है सरकार की तरह बहुत ही इंपॉर्टन्ट के प्रशन है कहीं न कहीं जो जिस प्रकार से एक बड़ा सुनियोजित शडियंत्र जो रचा गया देखिए जब यह लोग सभा में जल्दी जल्दी बोलूंगे क्योंकि कम है एक तो जब लोग सभा में जिस दिन यह बिलाया बहस हुई कहीं कोई नारा नहीं लगा राज्य उसके तो बसे जलागे क्या आप दॉफी के विरौध में खड़ें और वहां की जो जो चुनूसु की अध्यक्षता है परसू वरूध झाजिए कि जब नारे लगा रही थी इस विवाद पर चाटर जो है इस विवाद पर चुक है बार बार आम जे एम्यू एम्यू विवाद देखते हैं यह संवाद की कमी देखे इस पे एक मेरा काउंटर प्रेश्ट यह है कि इस विवाद पर हमेशा जे एम्यू और या एम्यू या जामिया में ही क्यों विरोद होता है कोई नहीं है तो यंग सोजी ना है तो यह तो यह अगर वो ज्यादा एक टिवे इन लाक्टरा तो आप पर चाहते हैं कि यह दूसरे को सुनने का भी धैर रखे हम इस देश में डिबेट चला जहा हैं इस देश में कहते हैं सही सुरूता जो ہے वो देश में खत्म हो रही है कम सब्सक्तेज Prophet हम झार है किस्टेज पिर हम लोगों में सही सुरूता कत्म हुए । इस जो उनकम पजो जो आप क्योने जा 5100 सहां के ह हैं अधार唱ओ hadn't आता है बहुत अच्छे से दो पेज का एमेंडमेंट है जो पहली बार नहीं आया ऐसा अमेंडमेंट 2003 में आया 2005 में 2006 में आया जब कॉंग्रेस की सरकार्थी उसमें मनमोहन सिंग की सरकार्थी उस समय 2000 वार हमें गौहाटी में जो इनके मुख्यमंत्री थे उन्हों मनमोहन सिंग को पत्र लिख के कहा असाम जैसे शेत्र में कि यहां के यहां जो ऐसे जो पर्सेक्यूटेट जो आ रखे हैं विटिम्स उनको जो है यहां नावरिक्ता दी जानी जाहिए ठीक है मैं एक सवाल सिर्फ एक सवाल ब्रॉड़ मुझे भी कुछ भूमिका होती है आप अगर मॉट्रेटर को अटाई देंगे तो मुझे भी हाई टिकट देखें बेज आया गया पैसे खर्चुए है तो तो मेरा सिर्फ यह कहाँ है यह जो असंतोष है वालिश दी श्यूटेश में बेरोदगारी बढ़ रही है एक अपनी अच्छी जिंदगी नहीं बना पारे सूरंट क्या यह कारण तो नहीं है इसलिए नाम सी एका लिया जाता है नारे कुछ और लग लगाए ठीक बात है कहीं एक फ्रस्टेशन है यंग्स्टर्स में क्योंकि सोच्टल मीडिया में आ अपना इसलिए रही है यह अरी अच्छी नहीं है इसलिए फ़्ट्री यह जिए अपने समवद की बात कि मेरी अदूरी मुझे एक बोध बाता इसलिए यह बाता है कि अगर आप सिटिसं प्रोटेक्शन बिल को और लगाए अच्छी और प्रोटेक्शन और बेलेते कि कि एकॉनमी की आपकानोमी की बात कर देज अपने जब जब जिस टी लाय तो चलो थोड़ा बत कमनी किशिंग तो दूब दी मॉनीटाइजेशन तो जूम रॉकेट की दरा डी मॉनीटाइजेशन हो गया कमनी के शचिन ता है कि अज भी बतादी जिए उसके पाइदे क्या है आज भी बताईजी ये काला धनका है क्या कमिनिकेशन है अप लोगों की आप अपनी इसको बात रखी है कानमी चली गई है ओके ठीक है क्योंकि बात एकॉनमी पे थोड़ा सा आ गई है और दी मॉनेटाइजेशन पर गई है तो मैं चाहता हूं कि उसको लेकर भी थोड़ी स सब्सक्राइजेशन के बात शुरू हुआ वोदी जी एक दिन आया और का दिया मित्रों कल से बंद आज रात से बारा वज़े से बंद और इसके बात से पूरी तो यह आरोप लगते हैं तो गीता जी और आप दोनों अगर इस पर क्या अर्थ्वेवस्ता के माश्यों कि अब साफसपाई नहीं करिये उसकी देखरेक महीं करिये सालों तक पेंट पॉलिश्टे क्या हालत हो जाती घर कि उसके बाद आप जब जब तो ठीक कराने के लिए तो खुदी को कश्थ होता है घर में रहें जब पेंट पॉलिश चल रहा होता है तो जब एक अश्यों कि ज सब्सक्राइब तो इतने विद्वान हो सरकार किसकी थी तीन मैंने पहले तक कि अगर आपको फेमस होना हो तो खाली शरत पौर जी कह दीजे शरत पर साथ के जाए अगर करते हैं तो तकलिफ होती है लेकिन उसके बाद क्या होता है घर सुन्दर होता है आज देखिए सब्सक्राइब के बाद क्या हुआ ब्लैक मनी वह पस आएगा बोले 99.83 परसेंट ब्लैक मनी वह पस बैंकों में आ गई पंद्रा लाक नहीं आया आतंगवाद बंद नहीं हुआ और आज के पेपर में हैं आज के पेपर में कि बंगलादेश से कांटर्फिट नोट आए जो देखिए जैसा मैं आपने पहले वक्तव में कहा था कि 2014 के बाद से 2019 के बाद से और जादा बेश से एंगेजमेंट के रूल चेंज हो रहे हैं जब सतर साल पुरानी विवस्थाओं का बदलेंगे तो समय लगेगा 1991 में जब आपको पता है मज़िदार बाद है जब 1991 में रिफों माइ सबसे बड़ा विरोध किसने करा जो अपने बड़े पुंजी पती थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे लड़के बिस्निस माइं वो चाहते थे मैं जम गया हूं सरकार के साथ तो आप जब नहीं सिस्टम आ अब उनकी कंपनी में उनके लड़के ने अडिटोरियल लिखे का इंडिया तुड़े में ताइमस अफ इंडिया में पूरा एफरिका का मार्केड ओपन है और अटो इंडस्टी के यूंकि हम कॉंप अप्टिटिव नहीं है क्यूंकि हम जब भी कुछ करब होता है सरकार अब कुछ पता नहीं चलता है ना तो इदर हुआ करता है इनको फेमस होना है फ्री में फेमस होना है तो इतना बड़ा है कि उनके अपने अपने सब्सक्राइब तो फेमस हो जाते हैं महाराश की राजनीती में लेकि एक सवाल आप से भी वह सवाल यह है कि जिसक्षिंसे में के साथ सरकार बनाने के लिए आप लोग पींगे बढ़ा रहे थे जल्लाता नहीं दोस्ती जल रही थी जो दोस्ती हमने देखी नहीं तो है मैं एककणा सिर्ब दे रहा हूँ वह राजस्त रूव जलिवाग की यह पूरी सरकार में आपको सत्ता का चरीत्र बता रहा हूं चाहे पवार साही यह करी भील Lustrand रूपनावी साहभो नापको सत्ता सब्सक्राइब को किसानों का नाम नेकर बनी और जब तक आप्लोग बाचीट कर रहे थे और बाचीट के आपने लिये जो दो हफते बिता है उन दो हफ्तों में राजस व्यभां का कि माहुरस्वा सटन्हारा फैल szм iowa ौ किसानों की और आत्मत जाएंगों सवा जान की आप कैसे तो यह सुछी तो यह सथ यह सरकार हमपूर महाराश्चव के हर इंसान किसान से लेकि सब्सक्राइब करें लेकिन लोगों ने जो इतना समय निकाला तो कुछ करने के लिए तो थोड़ा तो वक जाएगा ना तो गल्ती किसकी है वो तो बात करिए ना तरफ के लिए किसका मेले उदर लाएं वह तो काम आपका है वह हमारा काम निए वह आपका कॉपी राइटर सबस्क्राइब करें तो अब इस जाब करेंगा ना पर आप में प्र तो अपने सबस्क्राइब करें मेरा एक अशुक्राइब लिए विश्य से आपने आप ने का नाम ने लिए आज कल फेमस होने का एक तरीका और है वह जो घुड़ीका नवाब मलिक साफ नवाब मलिक साफ ने खंड़न किया हम भी खंड़न करते हैं कानून कोई भी हो अगर हाथ में लेता है तो गलत उसको सजा होनी चाहिए लेकिन अगर आप एक इंसान की बात कर रहे हैं तो आप यहीं पर बहुता है इसी चाहतरों के सामने जुसरा और एक घंटे का भी इसी के बाद सेशन रखे फिर मैं और नंबा लिस्ट निकालता और कि अगर कोई भी अगर कानून और नया जो अपना हाथ में ले वो गलत है उसको सजा हो निए ठीक है मेरा आप सब अब मेरा आप दोनों से सवाल है क्योंकि हमारा अभी से ही है अर्थ्वेश्था के हम बात करते हैं सवाल है कि हम यह भी कहते हैं टेलिविजन डिवेट में कि इस देश में अर्थ्वेश्था को बेटर बनाने के लिए रोजगार बढ़े उसके लिए क्या करना चाहिए यह सवाल में इसले उठा रहा हूं क्योंकि हम देख रहे हैं कि अगर हमारे पास एक आखड़ा यह है कि इस देश में 16,000,000 नौक्रिया इस साल कम होने वाली है तो एक आंगरा यह भी है कि मद्रप्रदेश में तो कौमरेस की सरकार रही वहां पिछले एक साल के अंदर जो है एक लाख रोजगार कम हो गए विपक्ष आलोचना करे बिल्कुल उसका है लेकिन एक बैकल्टिक रोज क्याम देने किस्की मैं आपसे एक बात कहना कि देने के अगर क्या वाग कई लोज शुद को सूच रहोंगे कि मैंने कि तक हो अभी चीग ही तक हो फिसलिए हैं उन्हें पता ही प्यटेश यह 2 क्टे कर लिग्या घर की करिया तबंस्टाइट गम्में टाइए उमारा होग है तो हमारा हां बातिवा धानने का हग है की ए एक आंकड़ा तो यह है वो यह कहता है कि नॉट बंदी के कारण 3 लाग जो फर्जी नौक निया चल रही थी काग जो बंद हो जाती है दूसरी बात एक बात और है मैं वह पर्सनल नहीं जाओंगा लेकिन क्योंकि आप एक्टिविस्टा इसले मेरा सवाल बड़ा लाजमी कि दूसरी बंद कर रहें किसी भी चीज का देश कि दन का या किसी भी चीज का उने उनको पूरा हक एंकी सटिफिकेट दूर करने का बद हुआ है क्या कुद की पार्टी का इस ट्री आजिए पिकारा आपकी फंदिंग कहां से आती है यह देखिए जो भी रूलिंग यह जो कह रहें थे कि पहले गलत हो रहाता है अब यह कहते है वह पहले भी आपी आपी गलत कर रहें चलिए जोगी ओगिता जी तो मेरा कहने का मतलब है कि और आपने दूसरा सवाल यह पूछा कि क्या होना चाहिए मैं तो पोलतू हूं यह पैठी है इन से जादा और और कुछ मैद यह हो कुछ सेशन करें ड़िबरेशिशन करें यह सरकार ना करती है ना वारता लब करती है ना बातचीट करती ना शजेशिंस लेती है सबीसितार और क्या कहींगे कि टहां पर चू कर एए South सरकार और वो क्या चीज़ें हैं जिसको ठीक करने की ज़रूरत है आपके पास क्या एक सिंपल बात पहले तुम में एकनॉमिस नहीं है इन्हों ने डी मॉनेटरिजेशन के वजह से जो देश्ट आर्टी वेस्ट धजिया उड़ा दिया वह समालते समालते वक्त जाने वाला ही है आप बताइए थोड़े दर पहले शांतनु जी कुछ बता रहते हैं 1991 में पुंजीपति उने कुछ विरोथ किया था यहां पर शात्र बेटें उनसे कुछे आज कौन सा जो पुंजीपती है जिसका व्यावसा होता है सिफ दो घराने है तो लोग है जिनको आप देखिए शेता है है कि छोटे है मिडियम वेशाह किसी का में अगा मी नहीं जट रहा है सिक दो कंपनिया चल रही है वह नम बोलिया बोल सकते दो कंपनि इसका ज्यादा पाट है यह बात है तो आप जो कहते है देखिए मेरा एक ही शांतनु जी कहना आप से अगर आपने कहा एकि टो γड़ी अन्हेव आघ कि उन्हें। योई अरु आप कई लॉर के Nei produce शर्कार विस्तव ही यह प法। उन्हें जैसमे चीए चाने उन्हें। परोग। हुआ हार दो सबस्क्रें लोग। अगर आप कहते हैं आप कहते हैं आप के पास यहां रहा हूं गीता जी कुल में लाकर मैंने का 16 लाथ नौक लिए अभी शांतुनी जी ने कहा कि अर्थवस्ता के जो हैं मेट्रिक्स बदल गया है शायद इसके कारण रोजगारतों लेकिन सवाल है कि आपको अगर पांच ट्रिलियन की एकॉनमी बनना है तो आपको एक लिमिट पर आपको हर साल ग्रोग करना पड़ेगा साथ से आठ फीजदी अभी तो हम पांच फीजदी में चले गए इसका बद अगर आप इसको वैश्विक स्थर पर ग्लोबल अगर आप देखे तो जिद्नी कंट्री सिंगापुर में दो हजार उनिस और बीस में तीन प्रक्रिश्ट अपना गोशित किया और अभी एक महीने पहले रिवाइज करके वन परसेंट किया हुने तो आज भी इंडिया और यह लोग जो लोग जो एक सिस्टम चल रहा था उससे अब हट के मतलब अंडर गवार यह बहुत प्रॉमिन थी उसके हट जाने जो जो व्यक्ति कारोबार कर रहे है वो भी उसका इतना यूस्टू था कि उसको भी समय लगा अभी तो आप देखे जो एक्सपोर्टर्स हैं मिलता है अभी दो दिन पहले अभी न्यूज आई है कि बारह हजार ऐसे एक्सपोर्टर्स जिनकी डिसीट जन्रेट करी गई थी वह गायब है इसका मतलब कि देवर और वो सारे परजी थे इसलिए क्योंकि क्या हुआ है जो एक बड़ी अच्छी चीज जो हुई है कि साहर चीज का आपने जो जो डिजिटाइजेशन हो गया है अब किसी का भी कोई रिकॉर्ड है वो छुप नहीं सकता है ठीक है एक बात शांतरू जी मैं एक बार फिर से लेकर क्योंकि राश्टरवाद से शुरू हुई टी डिबेट मैं एक बर फिर आता हूं आपने अपने शु सुप्रीब कोड नहीं है मुद्धा सतर साल पुराना है पचास पीठाट में अभी ते अगर आप अपने आपको खुश करना चाहते हैं कि सुप्रीम कोड ने करा रिदे सुप्रीम कोड कई है लेकिन हमें पता है कपील सिब्बल एसे कॉंग्रेस के लॉयर जाके इस केस को तो आपको पता है सारी डिटेल्स कैसे एसाइए रिपोर्ट जिसमें मुहम्मद खान एक कि अड्याजरे लड़ट का लकि cae लड़ा ना गार लड़ा इन फ्लॉएंस किया रहा है ना तो केस लड़ा ना एंफ्लॉएंस कि अट्याय जब आप पढलिक जब आप वो टी कह रही है, फ्रांसलेशन लोग पेजी दॉज़ु बहुत सारी चीज़ें होई, लेकिन जब सत्त आती है, एक केस है, जिस पर डेट पे डेट आई जारी है, एक जज आते हैं, वो डिजॉल वा आती है, दूसरी जज आते हैं, कई सारे केस आ कर चले जाते हैं, लेकिन का ट्रेह करें च और भेल ज्सेट की सरकार बननी को ग Catalunya कि यू इसे गाना आग्मिटियों प्रॉक्ताई नहीं किसे नहीं गी गिगेए पिसफरें से नहीं किता मौंतार। किस बनने किसी सरकार भनी होती तो रात मैं की सुर्णा क्यों को सर्ण wow को हरें क कि यूज अजू चेहरें को क्यों आधसों चैमार चेल तो इसेट शपर आप्रेंगों अजू थे तो जब आप चैनल रहा होता है और फैसला थाली जार नहीं का तो यूजी को पारें तो तो पांच दिन केस सला है तो प्लिए नहीं को सब्सक्वाड़ाइ वंज की द तरफपर बहुत सारी बाते हैं मैं चाहता हूं कि आपकी और से जो सवाल आए उनको भी हम इस पर चर्चा लोटाते रहे हैं हमारे पास सभाल लेने का क्या तरीका है क्या और उडियंस में माइक ले जाने की कोई विरुस्ता है क्या आजि के पास पहल से एक हाथ खड़ा हुआ जहां से काई हाथ खड़े हो रहे हैं मैं चाहता हूँ कि हम लोग जाद से जादा स्टूडन्ट्स को इस चर्चा में जोड़ पाएं कि अच्छी वां माइक है क्वेश्टन अंसर से पहले हमारे स्टुडेंट स्पीकर्स को क्योंकि अभी जो चर्चा हुई है वह बहुत एक उत्तेजग चर्चा हुई है बहुत सारे सावारूज के बाद हम वह भी करते हैं लेकिन मैं दो तिन सावाल ले लेता हूं ताकि मैं सिर्फ यह कह रहा हूं यह बहुत विस्त्रित है यह बहुत विस्त्रित है हो सकता है आपके मन में कोई ऐसी चीज़ों जो इस विशे को नहीं जगा पे ले जाए जी और पीस बहुत संशेप में अपनी बात रखिए गजी शांतनु सर से मैं कोश्चन पुछ नहीं साता अधिये कोश्चन हो से पूचा जाता है यह आज करेट क्यों नहीं हो कि मतलब नहीं ऐसा क्यों ठीक है बैटिए जैसा मैंने पहले काह था गाड़त के गाली प्रबमपत्य ॥ आंप दहूंनों इसे जिया दिये हैं कितने लोगोध्स अब्या यह आप सब को आली दे रहें वह आसाँ पिर आज देना असान एकता हूं जिसको भी अगर अदानी और मानी को गाली देना है मुझे लाइससे तो जियोगा आप जेवर अभी जेवर एरपोर्ट जू नया एरपोर्ट आप अडिली में उसकी बिडिंग वी अदानी नहीं प्लाई करा जू अपी जुवरी के अप्लिया यू यू कि अप्ली जू अफे टें जू जू ने जू चिट करिया तो जू नहीं वो बोलरें आपको तरह सब्सक्राइब जारी है इंका लॉजिक देए कोई और सवाल जी इस तरफ से एक सवाल एक सवाल इस तरफ से उसके बाद जो है जी मैं चाहरा हो कि जो भी हो चुके उसके अलावा आप को भी भीषिए उठाना चाहते हैं मैंने का 2014 से लेकर आज तक में बहुत सारे जो संस्कृतिक राश्टरवाद से जुड़े हुए हैं जो और स्वेश्टा से जुड़े हुए हैं अब इस तरह के सवाल कोई नया विशे अगर आप ज़रू उठाना चाहें वो उठाएंगे तो जादा चर्चा को नए मुकाम पर ले पाएंगे जी सब मेरा सवाल अपना नाम तरहीं का सवाल सवालम मच थोड़ा जू एक मिस्टेइक भ fight बरावर करूं बताय कि मुविस में मुझल आजम 1960 में बना थो दाना जी जो अभी हुआ गिकराज में और from 1960 में मुगल आजम कांग्रेस के राज में को गांग्रेस Тब से राज कर रही है क्या इंडिया में और सब से सफे राष्ट वादी है करें एक मिनोड़े वह वह रहे हैं को आप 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 यह कहना चाहरहे मुगलेciones Lalum अब भी स्ट्धेख आप सिर्फ करें जो आप गकर शोल्म कर सकते इप बीचार चिछ वह आज बीचार बना आय। दॉरुका क्यों अब भी ञाटकी कुछ थ सकते है और ही विट श्रह्रेया, और 3,000 कarna है ऐसी आप कर सकते है और हम भी जां सकते हैं। जब मैंने बॉलीवूट के बारे में कहा, मेरा कहने का मतलब था, किस तरह से खास केवल एक वर्व को महिनमा मंडित कला गया, और एक वर्व को नीचे दिखाया गया, जो हमारे समाज में कॉंग्रेस ने करा और वही मुवीज में परिलक्षित होता था, जो आपने 3000 करोर का स् दिखने एक लाक लोग उससे अलग अलग धन्दों से पोश्यत हो रहे हैं, ऐसे जूंब करेट करेट करी जाती है किसी अधारी को गाली फीर यहां पिछले नों सायद में अस पास एक दिन में वहां पर शायद 80 करोड अगर मैं गलत नहीं हूं, पनी हज़ा लोग यह एक दिन 80 करोड और मुझे लगता है कि स्टेचु जो है सवाल यह नहीं कि किसी स्टेचु पर क्या लगा सिर्फ एक आखड़ा यह बता हूं मैं सिर्फ इसले बतारों समझने के लिए ताकि आप आप समझ सके इस देश में राजीव गांधी कोई खेल नहीं खेलते थे लेकिन इस देश में कम से कम सतर स्टेडियम जो है राजीव रांदी जी के नाम पर सब्सक्राइब करने वाले इस पर इतना पैसा क्यों लेकिन आप सब्सक्राइब से जुआ जाव दिया उसको भी सुनिये और साथ-साथ एक और सवाल ले लेता हूं उसके बाद मैं फिल यह सवाल करना है तो मैं सवाल करना चाहता हूं कि अपसे एक सवाल कूछा था कि क्यो जन्यों और जामियां दंगे हो रहे हैं तो आपने आप अपने उस सवाल का जवाब दिया था उस जवाब ने आप ने ऐसे कहा था कि वहाँ के बच्चे इंटलेक्टल सोच रखते हैं और और अगर हम वह चार यूनियोर सिटी चोड़े तो भी नाकपुर यूनियोर सिटी के छात्र हैं हमने भी CAA का पूरा नर्सी और CAA पूरा फर्स पेस से लेके लाश्ट पेश तक पड़ा है पर हमें कोई इसमें आपत् कि वचेश का बच्राइब में कि मीचिप नकीगा है कि मानते हुपी हर यू इंटलेक्च्छ था रिंटलेक्शल है जयन्यू का इंसे आप लोग बी इंटेलेक्छिली और भोल दियूगा इंटने पुले कॉन्वसेशिशने निए अगर तो युवा झाल तो युवा तो युवा कि अगर सोच रखे और मैं गिसी सीए के सपोर्ट में नियूगा है युवा पुरा तो पड़ा है ना मैं उसके अगेंस्टुना फ सुनिया माइक एक मिनटेक्ट मैं माइक यहां एक बच्ची बहुत समय आत उत्याय हुए है अचा चलिए ठीक है इसके बाद मैं जो स्टुडेंट्र सवाल बूचा सवाल पुचा इसी पे कहूंगा जब स्टार्टिंग में कह रहा था ग्रामर चेंज हो रही है यही ग्राम पर चेंज होई है माता दुर्गा को गाली देने वाले और अफजल को हीरो बानने वाले जेन्यू के लेट चाथरी अब नहीं बनाएंगे शिवाजी को मानने वाले राइसिना स्टुडेंट भी अब नरेटिव बनाएंगे करेंने राइसिना रफारी अघ्टल गवणनेंशल इंचन परढाव इंचन स्ट्री बनाएंगें अधिर नहीं खता wahrscheinlich वह बार्षी जाती है आप बार्षी जाती है विच्छी ए अश्राज्ची चलिए ओक उडिक्टरून डिक्निटरीज अँ राष मेरा सवाल सभी से है विच्छ पेशल रफेरेंस तुगी थो घीता मैम और शांतनु सर् जो हमारे बच्चे ने अभी कहा है बस a little twist on that question I would like to put across I still remember the statement of लोहिया जी जो उन्होंने कहा जिस दिन सडक पे आंदोलन होना बंध हो जाएगा समझ लो सरकार और संसद की मनमानी चल रही है तो क्या तो क्या अगर हमारे युवा आंदोलन कर रहे है विद प्रेंस to JNU जामिया are they anti-nationalist they are not they all have the right to raise their voice and you can't stop them there is there that is their way to go against that is wrong so this is my question anybody could answer but my special reference is to both I am a पना परिशे भी आप देजिए इका I am Professor Sophia Ansari from this college okay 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 yeah do but okay okay जैसा लोहीयाजी ने कहा था था हर चातर का फूरा हक पता है कि वो इद्रो करें लेकिन जैसे मैं नारे बताएं जिन्दावाली आज़ादी क्या वो विद्रो है है कि एससे कम होगी स्वास्थिक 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 के ऐसे लगाने से पीज कम होगी उसके पीछे अपना सेपरेटिस अजेंडा चलाना है इसलिए प्रोब्लम है मैं इसलिए उनको एंटीनेशनल कहा रहा है एक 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 अपोडिक आप इसलिए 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 परिट करना चाहती हूं तो शांसे चुरी यह का है देखिए चात्रों को पूरी स्वतनताब मैंने पहले ही यह कहा था कि स्टूडेंट अक्टिविजम तो हर केंपस का पार्ट होना चाहिए लेकिन वह उसका पोकल पॉइंट नहीं हो सकता पोकल पॉइंट अकेडमिक्स होता है और साथ ही साथ यह कहना क्योंकि जे नियू में करीब आथ हजार चात्र पड़ता है उसमें से अगर हजार से भी कम चात्र है जो कि इस आंदोलंग में सक्रियता से भार भागी बागी बागी दारी मेरा उनका नेरेटिव थोपना आप पच्छी हमारे साथ है वो बहुत देर साथ उठारी है प्लीज बेटा पूछिए अपरा नाम भी परता ये मेरा सवाल योगिता मैम से है जैसे की मैम ने कहा कि कम्मिनिकेशन गैप है तो मैं उनसे पूछना चाहती हूँ आप यह कह रही है कि मोधी जी के कम्मिनिकेशन गै आप यह शॉनिक जार तो है साथ है, वह बोलते नहीं ते, यह पूछम नहीं रहते हैं मैं एक्टिविजम तब से करें जब कॉंग्रेस सत्ता में निर्भे अंदोलन कॉंग्रेस के अगेंस्ट मैंने किया, सबसे पले वाटर कैनन मैंने लिया है, लाथी भी मैंने कांग्रेस के समय पे खाई है, तो मेरे को मालूम है और यह चीज हमें चुपती थी, कि पर्धान मं करें जो जरूरी है, तीन हजार करोड की मूर्ती भी लगाए, उससे पहले उस भूखे बच्चे को रोटी दे, उस लड़की को रेप से बचाए, फिर लगाए वो स्टैचू तो वो स्टैचू जच्ती है, पर जब यहां बच्चों के रेप होते हैं, खाना नहीं है, पेट सिंबोलिजम है, मैंने इसमें डिबेट में पढ़ता, लेकिन मैं एक बात कहता हूँ, मैं सिर्फ आप आप लोगों के लिए कह रहा हूँ, कि हम यह सवाल उठाते हैं अक्सर, और इसमें योगीता जी ने जो बात कही है, वो बिलकुल मनमौन सिंग सरकार जब थी, आम आद टाइमस अफ इंडिया के फ्रंट पेज पर दो जनवरी का दिन था, मैंने एक खबर पढ़ी, वो खबर ये थी, कि दिल्ली के लोग मन्त 31 दिसंबर के आसपास, यानि दिसंबर के मैने में, एक हजार करोड की शराब पी गए, एक हजार करोड की शराब दिल्ली के लोग पी गए, मैं सरकारों पर हम उली उठाते हैं, हमें हक है, हमें उठानी चाहिए, लेकिन हमको खुद भी बदलना चाहिए, एक शराब की बोतर खरीदने हम जाता है, 31 दिसंबर, क्या हम सोचते हैं, कि किसी के लिए हम शर्दी है, तो किसी के लिए कंबल दे दें, ये जो राष् बुल जाए इनका राष्टवाद, बुल जाए इनका राष्टवाद, एक राष्टवाद तो मोदी जी ने दिया ना, इसके लिए हम सब ख़ड़े हो सकते हैं, वो राष्टवाद है देश की स्वच्छता का, उसके लिए हम सब ख़ड़े हो सकते हैं, हमारा देश साफ हो, तो हमारे लिए ये भी दाश्टवाद हो सकता. कौई भी काम करण से पहले उनको सकते हैं अपने नाम क्या पताया सूर्यानश बाठिए सुर्यांशु मुझे रगता है कि आपके वा का जवाय हम्म मैं और योगिता घाज हम सुभै एरपोर्ट पर ही बात कर रहे थे हम एरपोर्ट पर बात कर रहे थे और जो आपके सवाल का जाओ कि आपके किसी के किसी का किसी का सवाल एंदर है सबसे आदा करप्शन जो ना आपके और हमारे चरित्र के अंदर है हम लोग करप्शन हटाने की बात करते हैं लेकिन हम जो है खुद करप्शन से मैं जर्नलिजम का मैं तीस साल से जर्नलिस्ट हूँ और मैं आज आपको यह बता रहो इस मंच पे बता रहो खुले हम बता रहो इस देश में ऐसे पत्रगार हैं जो जिनके लंडन में और दुबई में अपार्टमेंट हैं मुझे नहीं मालूम तीस साल की पत्रगारिता करके मुझे आज अगर आज 6 लाग की दस लाग की गाड़ी खरिजनी पड़े तो मेरे पसीना आ जाता हूँ कि अपनी एक नंबर क की कमाईए से कैसे खरी सकता हूं मेरे पास इतना पैसा नहीं रेकिन इस देश में करcorruption जो पत्रकार दुसरों पर lic उठाते हैं वो खुद करप्ट हैं हम जो लोग करपकर्शन की बात करते हैं इस देश में चुनाव होते हैं तो इन दोने चुनाओं में क्या होते हैं डि चुनाओ के बाद ये ओपन था कि एक घर में अगर पांच वोट पड़े हैं तो और आपको एक पंदरा वोटर रहूंगे तो आपको एक एक एसी और एक कलर टीवी दूगा तो यह जो करप्शन है ना इसके लिए पहले हमको अपने अंदर से करप्शन खतम करना पड़ेगा ना पर लिए कि खतंग्व करने का आवाज उठाते रही हैं और हम लोग यहाँ पर एक विए लाकिन हम को कंसेख़ उधार करें कि यह से लोकतंत्र बहतर बनेगा पिर चा सवार अगर समय इजाजसर देगा तो हम और ले माईक माईक एक बार हलो हलो माईक एक बार फिर से आप तक आएगा लेकिन उससे पहले आपके जो मित्र मंच में हैं उनकी बात सुन लेते हैं स्टूडेंट स्पीकर वन वेंकटेश नाइडू जोरदार साली अपने दोस्त के लिए बजाईए प्रीज धर्म और कानून का यहां काला धंदा है बिक्चुकी अमिना बेगम शहवानों शर्मिंदा है पंडित मुला काला कववा पाक परिंदा है तुष्टी करन का लोग भियां पर कीचर से भी गंदा है ह। पूचो मेरे दिल से यारो भारत कैसे जिन्दा है भारत कैसे जिन्दा है व्यास्मिट पर विराजबान आदरने पतादिकारी गंड शद्य अध्यक्ष मोहद है सम्मानियर सिख्षक गंड और यहां पस्तित आप सभी शोतावर्गे को वेंगेडेश नाइडू का शत शत प्र और जब मैं उस विजन 2020 के सपने को वर्तमान भारत से तुलना करता हूँ तम मुझे चौकाने वाले आकड़े मेरे सामने आ जाते हैं क्योंकि जब भारत देश 21 सदी में प्रदारपन कर रहा था और जो समस्याई भारत देश के सामने तब थी और थात आतंगवाद भष्टाचार महिलाओ के प्रती बढ़ती हिंसा और आज 20 वर्ष बाद भी जब समस्याई जियो की त्यो है बलकि बढ़ चुकी है तम मुझे लगता है कि नए भारत के तेवर तो नए हैं पर समस्याई वही पुरानी है जब मैं बात करता हूँ राष्ट्रवाद की तो मुझे तो लगता है कि लोगों के मन में राष्ट्रवाद की संकलत नहीं गलत है क्योंकि राष्ट्रवाद एक राजनितिक विचारधारा तो है ह साथ साथ में अपने राष्ट्र के प्रती प्रेव, राष्ट्र के हित के लिए कार्य करना और जो राष्ट्र के अहित के लिए कार्य करता है उसके खिलाफ आवाज उठाना होता है लेकिन मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा राश्चवात का अर्थ यह कते ही नहीं होता कि किसकी सरकार सही, किसकी सरकार गलत यह कभी नहीं, बलकि राश्चवात का अर्थ होता है समस्याई क्या है और उसका समाधान क्या होना चाहिए लेकिन इसके लिए हम केवल सरकार को दोश नहीं दे सकते हमें समझना होंगा हम उस देश के नागरिक है जिस देश में लोग सुबह उठकर सूर्य नमस्कार नहीं बलकि सोशल नमस्कार करने लगते है हम उस देश के नागरिक है जहां पर एक छोटा सा बच्चा जिसे ठीक से चलना नहीं आता, वो मोबाइल पे, टैंपल रन पे दोड़ लगाता है हम उस देश के नागरिक है, जिस देश का युवा हाथ में जहर की बॉटल पगड़के बड़ा पच्ताओंगे का रागला अपने लगता है हम उस देश के नागरिक है, अनेकता में एकता वाले भारत देश के अंदर, जब एक सूप्रसिद्ध अभीनेता को असहिश्णुता नजर आने लग जाती है और सोने की चिडिया कहलाए जाने वाले भारत देश में, जब भारत तेरे तुकडे होंगे कहने वाले विद्यार्तियों का जन्व हो जाता है तब मुझे लगता है कि राश्रवात की भावना खंड-खंड होती भी नजर आती है जब मैं बात करता हूँ अर्थ विवस्ता की, तो हमारे भारत देश की अर्थ विवस्ता इतनी जटिल है कि इसे समझ पाना किसी अर्थ शास्त्री के लिए भी लगबख नामुम्किन है क्योंकि जब पूरे विश्व में आर्थिक मंदी का दौर था उस समय हमारे भारत देश की अर्थ विवस्ता सुचार रूप से चल रही थी लेकिन आज वर्तमान में जब जीयों से लेकर के पतंजलिक तक सब कुछ सुचार रूप से चल रहा है तब हमारे भारत देश की अर्थ व्यस्ता आर्थिक मंदी की और इशादा करती निजर आती है मैं बताना चाहूंगा इसके अंकूर कोई पंच वर्षिया या सब्त वर्षिया योजना के तहत नहीं बलकि 1951 में भुटे थी जब भारत ने पूरे विश्वा के सामने अपने बाजार को ले तो उस समय पूरे विदेश से निरेशक भारत आये व्यापार बड़ा और यही काम चीन ने भी कएया लेकिन चीन के पास एक आर्थिक नीती थी उनके पास आयात और नियाद की नीती थी बस अगर आज हमें हमारे देश को आर्थिक मंदी से उपर उठाना है तो उसी आर्थिक नीती की और कार्य करना होंगा और उसी आयाक और नियाद की एक स्थीती को हमें बताना होंगा तब जाके हमारे देश का विकास हो पाएंगा और आंत में जाते जाते मनस पटल पे मैं इतना ही कहना चाहूंगा, तन बिख चुके है, मन बिख चुके है, कर्म बिख चुके है, धर्म बिख चुके है, कैसा दुनिया का यह गजब तमाशा, यहां सरेयाम धूला धूलन बिख चुके है, यह मेरे मालिक अब तो आखे खोल, यहां लंगोटियों से ज्यादा कफन बिग चुके है जै हिंग जै भारत धन्यवाद व्यंकटेश के इस ओजस्वी उद्बोधन के बाद अगले विद्यार्थी वक्ता सौरब सिंग जरियाल हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं मकसद है कि सूरत बदलनी चाहिए मेरे दिल में ना सही तेरे दिल में ही सही हो कहीं भी मगर एक आग दहकनी चाहिए आदन्नी अतितिगंड मानिनी अध्यापक गंड एवं मेरे प्यारे सहपाठियों को मेरा यानि सौरभ सिंग जरियाल का विनम्र अभिवादर मैं आज यहां आप सभी के समक्ष प्रस्तुत हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशय पर अपने विचार व्यक्त करने के लिए जिसका नाम है नए भारत के नए तेवर राष्ट्रबाद से लेकर आर्थिक मंदी तक आज मैं आप सभी के सामने एक प्रश्न रखता हूँ क्या सचमुच हमारे भारत के तेवर बदले हैं कि मैं आप सभी से यह सवाल इसले कर रहा हूँ क्यूंकि निर्भया और अज भी प्र्यंकर्दी के आरोपी आज भी प्रियंकर्दी के आरोपियों को सजा तब मिलती है जब वो पहली आठारा लड़कियों को जिंदा जला चुके होते हैं जब वो उन 18 लड़ियों को जिन्दा जला चुके हैं क्यों हम आख मुदे खड़े हैं क्या यही है वो नया भारत जिसके लिए वीरों ने सोतंतरता संग्राम लड़े क्या यही है वो भारत जिसके लिए लहू पात हुए मैं पूछता हूँ वो राश्ट्रवाद किस काम को जो हिंदू को मुसल्मान से बाटता हो जो सिक को इसाई से छाटता हो ये वो भारत है जिसकी एकता की मिसाल तब देखी जाती थी जब एक कैथलिक औरत अपनी प्रधान मंत्री की कुर्सी त्याग देती है एक सिक प्रधान मंत्री के लिए जिसे प्रधान मंत्री पद की शबत दिलाने वाला राश्ट्र पती एक मुसल्मान होता है उस देश पर शासन करने के लिए जिसकी 80 प्रतिशत आबादी हिंदू है इससे बढ़कर राष्ट्रिय एकता और अखंडता कहां होगी मैं आप सभी से पूछता हूँ मैं पूछता हूँ क्यूं वो अन्न दाता भूका है जो अपना अन्न बना करके हम सब को परोस्ता है पर खुद उसके घर का चूला आज भी ठंडा रहता है मैं पूछता हूँ आप सबसे वो वीर जो बॉर्डर पर खड़े होकर हमारे देश की रक्षा करते हैं क्यूं आज उनके घर के लोग सुरक्षा से वन्चित रहते हैं क्यूं घर के घर के लोग सुरक्षा से वन्चित रहते तत्कालीन स्तिथी पर मुझे महा कवी श्री रामधारी सिंग दिनकर की रश्मी रथी की चंद पंक्तियां मैं प्रस्तूत करना चाहता हूँ समय ये उस समय की बात है जब महा भारत में भवान श्री कृष्ण दुर्योधन के दर्वार में आते हैं सब को सुमार्ग पे लाने को मैतरी का संदेश दिलाने को दुर्योधन को समझाने को भीशन विद्वश बचाने को भगवान हस्तिना पोराए पांड़ाओ का संदेशा लाए हो न्याए अगर तो आधा दो और उसमें भी यदि बादा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखलो अपनी धर्ती तमाम हम वही सुख से खाएंगे परिजन पे असीना उठाएंगे पर दुर्योधन वह भी देना सका असी समाज की लेना सका उल्टे हरी को बांधने चला जो था असाद्य साधने चला जब नाश मनुझ पर आता है पहले विवेक मर जाता है हरी ने भीशन हुंकार किया अपना स्वरू पुविस्तार किया डगमक डगमक दिगड डोले भवान को पितो कर बोले जन्जीर बड़ा अवसांध मुझे हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे उस समय महाभारत के दरवार में भवान श्री कृष्ण थे और सत्ता में बैठा दुर्योधन था जो सत्ता के मुँँ में चूर था आज भवान कृष्ण की जगा इस देश की जनता है और सत्ता धारी दुर्योधन की जगा कुछ सत्ता के लालसी नेता है आज दुर्योधन की जगा उस सत्ता के कुछ लालसी नेता है जो ये भूल चुके हैं कि उन्हें तक्त पर बिठाने वाले उनको तिनके से तक्त पर लाने वाली ये जनता हम है उसी तरह जिस तरह दुर्योधन ये भूल चुका था कि उसे सिंगासन पर बिठाने वाले स्वयम श्री कृष्ण है पर विडंबना देखिए इस देश की कि उस समय जहां भवान श्री कृष्ण ने अपना भीशन रूफ विस्तार किया था वहां आज हम सभी समेटे वे बैठे हैं वहां जहां द्रौबती की लाज बचाने के लिए एक स्वयम श्री कृष्ण उतर पड़े थे वहां आज भी नर्वयवा शीफा अपने इंसाफ के लिए भूकी है क्या यही है वो नया भारत क्या यही है इस नय भारत का तेवर मैं पूछता हूँ आप सबसे और ये सवाल मेरा कुछ नेताओं से है जो हिंदू-मुसल्मान का प्रश्ण उठाकर जो हिंदू-मुसल्मान का प्रश्ण उठाकर हमें आपस में बाढ़ते हैं जो हिंदु मुसल्मान का प्रश्ण उठा कर हमें आपस में बाटते हैं मैं पूछता हूँ आप सब से क्या आप उसी खुदा के घर जाते हैं ये वह देश है जहां आदी शंकर अचारे ने उठकर के संदेश दिया था जब हम एक दूसरे में इश्वर देखते हैं तो कहां से आता है ये हिंदु मुसल्मान क्योंकि इश्वर का तो कोई धर्म होता नहीं कहां से आता है ये हिंदु मुसल्मान का अंत में मैं जाते जाते आप सबी से एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ वो राम का लड़ू भी खाता है वो रहीम की खीर भी खाता है वो भूका है सहाब उसे मजब कहां समझ में आता है दन्यवाद जैहिंग दन्यवाद सौरब और अब इस मंच से निवेदन है कि इन ओजसवी युवा वक्ताओं को सम्मानित करके उन्हें आशिरवाद दे सवाल को आधर्णिय अतिति क्रप्या अपने करकंबलों से समानित करेंगे और ये बच्चे जब बोल रहे हैं चाहे आप सवाल पूछ रहे हूं या माईक पे आपके दोस्त बोल रहे हूं प्रकर्ता आपके विचारों की स्पष्ट होती है निर्भेता निडर्ता भी स्पष्ट होती है कि उस युवा को यू नहीं बहला सकेंगे आप वो आदमी नया है मगर सावधान है सौरब सिंग जरियाल मंच पर चल रही गर्मा गर्म बहस के बीच इन दोनों युवाओं के शांत किंतु विचारों तेजक उद्बोधन सुनना एक अलग अनुभाव था एक बार पुना अश्यूप जी जल्दी से अब कुछ सवाल हम ले ले लेते हैं क्योंकि मुझे लगता कुछ सवाल रह गए थे और सब लोगों का जाने का भी वक्ता मुझे मालू है समय की भी सीम है जल्दी से दो तीन सवाल खतम कर दे मैंना भी तर से हाथ जोड़ने के लिए खतम कर दो खतम कर दो चलिए जल्दी से सिर्फ तीन सवाल लूगा क्योंकि सब की फ्लाइट भी है जल्दी से तीन सवाल लूगा चलिए एक राज शुरू है जल्दी से सर मेरा स सबीसं गैरा के वक्वग जब थनक अग्मला हुआ था सब्सक्राइब दो ऌजार से हड़ा के पहले क्या एक्शन लिया था आपने और अरव सवाल है और जब उल्वामा के वक्त हमलवा तब बले आतंगमत खतम तो अमेरिका ने भी नहीं किया है लेकिन हमने कोशिश तो कि उसको जवाब दे सके और दूसरा सवाद आपने अपने बातचीत के वक्त कहा था है कि नाम फेमस करने के जे शरत पावर जी का नाम लेते है तो इन्हो आप शरत पावर जी का नाम रोज ले सकते है तो आप देश का नाम क्यों ले सकते है तो आप देश का नाम क्यों ले सकते है एक मिन अपना नाम बता जे अपने नाम दिवेंचो नाम हाँ दिवेंचो ओके दोनों बात आप से कहना चाहता हूं कि शायद आपके मेरा पुरा लोटी में रही जाहतों इससे अनी कर में गैक का जाभको उनके सवाल को मैं ने पाहता ह हूद है धोन ने खारा पार Сाफ्फ्षाम कई तरी तो मैं रहें खाहँ थूंगा पार कि मुझे किसी को यह दोनों चीजिए तिकाने के यह कहो, ना मैं आप से जित कर सकता हूं, ना मैं इन से भी चित कर सकता हूं जल्दी से क्योंकि समय कम है, एक शीज़ा रमए उना पर को लेकर आपसे बात कही थी, कि demonetization का एक और कारण क्या कि आतंगवाद बंद करेंगे, हुआ क्या आप मुझे बता ही इसमें जोड़ना चाहिए भी अगला सवाल जी जल्दी से मैं बस यह इसमें जोड़ना चाहिए क्योंकि आतंगवाद के उपर तो जो भारतिय फॉज है हमारी जो सीमाओं पर खड़े होकर हम सब की दिन रात एक करके हमारी जो रक्षा कर रहे हैं उनके जब हमारे आहां सेना का जो चीफ है जब उसके अपॉइंट्मेंट के ऊपर राजनीतिक दर्जब प्रश्णी चिने लगाते हैं तो चरह सही सोचने के आवश्यक्ता है कि ऐसा क्यों है कि आप एक जो फॉज हमारी न्यूट्रल है और वो सम्विधान के साथ खड़ी है और वो सरकार के आदेश के साथ खड़ी है वो भार अपॉजर्ड पहुष To창ra Nan quelle फरी घृब बदिया जाता है उसके लिए जाम्या में और जREनी barking मैं क्यों समीनार में होते बताइयार विझ बल्कि अच्योग जी बोला जाता है कश्मीर में देश्यत करती है उसके पीछे वर्दी है ऐसे ऐसे अलोचना करी जाती है सेनाथ देख्ष को गली का गुंड़ा भी कुछ लोग कह देते हैं जो कि नहीं होना चाहिए ऐसी जी हाँ जन्दी जी मेरा सवाल शांतनु जी से जन्दी से मेरा नाम अधनान है I am not an anti-national okay sir मेरा शांतनु जी आपने क्यों का यहां आपको किसी नहीं का नहीं सर क्योंकि मेरा सवाल से शायद कोई बोले तो पहले ही क्लियर करना जरूरी है क्योंकि क्यों आप कोहाँ यहां जरूरी है। तर फ्री कश्मीर का नारा जो लगा रहा है न उसे देश ते निकाले और उसको मार डाले क्योंकि वो जो भी वहाँ पर कर रहे हैं और अगर वो मुसल्मान है तो उनको जरूर मारे क्योंकि हमारे इसलाम में कहा है कि जो देश का हिंदू मुसलिम मत कर रहा है हिंदू मुसलिम नहीं उनका सवाल जो था उसी पर है क्योंकि वो में पॉइंट है आपने कहा कि वहाँ पर एक नारा लगा कि तेरा मेरा रिष्टा क्या लाहला इल्लाला मुहमद और रसुलिल्ला शका मतलब जानते हैं अब उसका मतलब है कि अलदा एक है, अलदा का रसूल मुहमद है शर यह चीज आए इससे फीज हाई किसे कमौगी शर अन्य मिनिट, एक मिनुट कम की बात नहीं कहरा हूँ मैं अगर आपे जो बोले सो निहा जल्दी सवाल कम्प्रीट होगे है ठीक है बैठे शुक्रिया जी चांतुरों जी पहला सब देखिए फ्री कश्मीर जिसने लगाया उन्होंने उन्होंने बाद में कि कहा मैं तो इंटरनेट इंटरनेट की अजा रही थी मैं मेरा के वल सवाल यह था उसमें कि तीनेंज की पढ़िये और उसके विरुद करिये उसके उसकी आड में कोई और अपना मुद्दा न चलाई है तेरा मेरा रिष्टा क्या ला इल्ला यह एक पुराना नारा है जो पैन इसलामिस और मुस्लिम प्रेदरूट के लिए कि इस देश की धरती से बड़ा जो हमारा मुस्लिम प् जल्दी जल्दी आएगा जी आएगा जी आएगा जी अपुली पूर्वा मेरा क्वेशन यह है शानतनु सर्सेग उचेसे कह रहे है कि 2014 से 2019 का ग्रामर चेंज हुआ है सो मैं ग्वेशन तो हम इस में कि इंडिया जो कैंपेन है गवर्मेंट इसके बाद भी इकनोमिक स्लोडाउन अभी भी क्यों है एक पॉसित जवाब पीछे पुजा दे और मैं शिल्ब दो सवाल और रूँगा यह नहीं तो सब्की फ्लाइट छूट जाएगी सब्सक्राइब पचिस साल का सबसे बढ़ा डूरेकंट नश्याइण बनातीन है में अचips के मैं आप सबसे कहता हूं जा 65-70 के पास आई है निया टार्गेट है कि पचास से नीचे कैसे आ जाए केवल हम बैठे-बैठे कहें सरकार जॉप कर देगी ऐसे नहीं करेगी सरकार के पस लिमिटेड पूल है उतनी सरकारी नौकरिया है अगर आप बिजनिस को असान करना करेंगे तब आप जैसे अंतर नौ किश्या हुआ है सर आपने जोब एक पॉइंट निकाले सर शराप की बात की ती जो दिल्ली में 31 डिसेंबर को एक हजार करोड का सेलिंग होता है अगर वही पैसा हम गरीबों में मतलब गरीबों में खर्चा करजे तो उससे अच्छा हम सेलिवेट कर सकते बड़ यह काम तो गवर्मेंटी करीने सर अगर गवर्मेंट डारू शराप सर बंद कर दे तो एक हजार करोड जो भी वह सिब दिल्ली का कर्चा है अगर ओवराल इंडिया का देखाई तो कितने हजार करोड बचने सर तो उसके बारे में क्या बलना है सर देखिए एक उड़ा ठीक है माइक द बंदी है शराब बंदी में हमेशा जो दूसरे तरह के लोग है यानि जो स्मगलिंग करते हैं ब्लैक मनी से पैसा शराब करिके उनकी तादाद बढ़ जाती है और खुद पुलिस वाले घर घर में शराब करने लगते हैं ऐसा भी होता है तो शराब बंदी कोई हल नहीं है लेकिन हम अगर शराब फीना छोड़ दें क्या कम करते तो जादा बहता रहा मुझे लगता है जी सर यहां मेरा नाम हिमांशु दावडे है और मेरा सवाल सर न्सीप लीडर से है कि सर बोलते है कि नोकरी निये नोकरी निये पर हर कोई ऑंत्रोप्रेनर क्यों बन सकता है तो बाइत बाइत ब्लीजे तो आप अंत्रोप्रेनर क्यों बन सकते तो सरकार 2014 से किसके पुछ लेलेना चंटरोप्र क्रेमिन राशन आल जो आपे तो जोड़ किकी क्यों आपको 2 3040 cat पुछ लीजे कि इस प्रोब्लेम सर्कार के बाहर सोची एंट्रपरेल सरकार नहीं बनाएगी उप्षप नहीं जोड़ दीजिए एक तो इसका जोब शून लीजी एक या बोल रहें इसरकार के आगे सोचे एंट्रपूर्ण सरकार नहीं बना सकती इनका में किन इंडिया के लिए इंडिया क्या फेक है यह पता दीजिए अंट्रपूर्नर मिनिस्ट्री का इक लिए किस लिए बनाया पुछ लीजिए उनको अगर वो जानकारी जानकारी बढ़ाए यह जानकारी बढ़े लोग इस बीजिए उस्टाइब इसे इएप में बितले इसन अफ्ली हैं इसली बिसनस तफाहब सब्सक्राइब कर दोस्तर लास्ट कोशिशन अचार मेरे वो सरसे कोशिशन दो कोशिशन सर एक तो स्मार्ट सीटी बहुत आप लोगों कोई पता है उनकी अप डिवेट नहीं होती आई तिंग ओवर स्मार्ट हो गया है फुल गया सब एक तो नाम सुने जैसा नाम तो सुना ह आप आप हैं लड़के सब तीन सो पर्जेंट इतनी जी डीप लो में तीन हजार परसेंट पी जो बिजनिस है इतने जी डीप लो में भर रहे लेकिन जो बाकी छोटे करांवते इसने जा रहे हैं वाइक ले डी टीए टीए यह क्यों कोब समय नहीं है मैं इसी पर इसी पर सब्सक्राइब करें चांदो करना जाएंगे शिरफ 30 सेंड में क्वेरे पास ने का पहली बार एक सरकार आई जिसने स्मार्ट सोचना शुरू करा और सो स्मार्ट सिटी चिन्नित करी वो सारी सारी स्मार्ट सिटी का फंड गौर्वर्मेंट के पास है उनके उनमें से 50-60 के तेंडर हो चुके हैं और ऐसा है वो स्टॉल है बीज़ेपी के स्टेट में चल रहे हैं यह मान सकता रोखनी पड़ेगी कि अगर स्की मोदी ने शुरू करी है तो हम उसे फेल करने ही कोईश्च करेंगे जैशा की बात बताता हूं जैशा की बात बताता हूं जब भी ऐसा क लिए में आरोप आए उसका एक पैमाना है अगर कॉंगरेस के लोग उसको कोट में ले जाते हैं मतलब हो सही है और कॉंगरेस के इतने वकील हैं कॉंगरेस की पुरी पार्टी व कि वकील की है अगर वो उसको कोट में नहीं ले जाते मतलब वो मीडिया की केवल आरोप है उस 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 इसकान से लिए इसकान से लिए पीछे से लोग जो जा रहे हैं एक फिर क्या हुआ राश्टवाद की बहस कुछ भी हो सकती है लेगिन स्टेट यहां से जाने से पहले एक पर जोर की भा सब्सक्राइब के लिए आप जरूर कर दीजेगा इंडिया विल बी अबल टो अचीव प्रस्पारिटी इन वेरियस फील्स वेन गोर्नेंस एंड सिटिजन्स विल शेर रिस्पॉंसिबिलिटी प्लीज वोट फॉर दाट शाशन और देशवासी दोनों के द्वारा अपनी जिम्मेदारिया निभाने से भारत प्रगती पत पर अग्रिसर होगा इस सत्र के प्रस्ताओं पर आप फेस्बुक पेज पर जाके मत दीजे कल दस बजे वापस इस सभागार में हमाएंगे दो और सत्र और उसके बाद एक बहुत अच्छा मनुरंजक संगीत मैं कारेक्रम आपके लिए होगा बहुत बहुत धनिवाद आप सभी का सभी अतित्यों का धनिवाद